हाँ तो बिल्कुल नियू चेप्टर है और इसमें एक खास बात और भी है और क्या है सर इसमें थोड़ा सा एक आध गुश्षर में इससे पिछले चेप्टर का रेफरेंस आ सकता है डैट इस लीवरेच का ठेकर रेफरेंस आएगा बस थोड़ा सा पहले हम देख लेते हैं सर तो क्यूं बणा है ये चेप्टर इस चेप्टर में बेसिंकली देखो वैसे तो फाइनेंशल मेनेजमेंट के हर एक चेप्टर में हम क्या लेते हैं इस चेप्टर में हमें डिफरेंट डिफरेंट प्लैन गिवनोगा यानि होगा क्या एक X,Y,Z limited है और इस company का पहले से ही share capital होगा मानलो 5 लाग और मानलो debenture होगा 2 लाग इस तरीके से दे रखा है पहले से company का share capital भी दे रखा है और debenture भी दे रखा है जब share capital और debenture पहले से गीवन है और company ना अब plan क्या कर रहा है कि company को suppose करो 3 लाख रुपे की और जरुरत है यानि additional fund और चाहिए तो हमारा पहला ये इसको बोलते हैं existing structure और हमें और 3 लाख रुपे की fund की जरुरत पड़ गई है सब अब 3 लाख की जरुरत पड़ेगा तो company ना इसके बारे में आपको question जो है इसके बारे में plan बता देगा चलो एक काम करते हैं हमना सारा का सारा equity कर देते हैं 3 लाख का चलो एक काम करते हैं हम सारा का सारा क्या करते हैं debenture कर देते हैं चलो एक काम करते हैं हमना क्या करते हैं थोड़े से डिवेंचर यानि हाफ हम क्या करते हैं एकुटी और हाफ हम क्या करते हैं डिवेंचर कर लेते हैं तो ऐसे combination बनाएंगे उसके लिए सर इस तीन लाग को पैसे इकटा करने के लिए आप से पूछा जाएगा बताओ कि इस combination में से सबसे best combination कौन सा बन रहा है सबसे best part कौन सा है तो best बताने के लिए आपको कोई ना कोई तो base लेना पड़ेगा ना कि इस base पे हम बता सकते हैं कि यह best है तो base लेने के लिए आपको simple सी बात है देखो EPS भी बहुत simple सी बात है सारे चीज़े तो base लेने के लिए आपको एक तो EPS का सहरा लेना पड़ेगा कि जिस company का earning per share ज्यादा निकल के आएगा वही company best माना जाएगा अब earning per share क्या होता अभी start करेंगे तो वह भी देख लेंगे और दूसरा जिस share का market price market price indifference point सर यह क्या होता indifference point indifference point का मतलब क्या है वो भी समझ लेते हैं indifference point का मतलब है कि वो level बताना जहां पर आप कुछ भी कर लो लेकिन आपका EPS पर कोई फरक नहीं पड़ेगा उतने profit का बताना होगा ठीक है ना तो हम पहले तो हम यह वाला part cover करने वाले हैं EPS वाला फिर हम इस वाले part पर आएंगे बारी बारी करके इस chapter को आगे बढ़ाएंगे बहुत चोटा सा chapter है हाला कि जब मैंने EPS का नाम लिया जो बच्चे पहले से पढ़ रहे होंगे उनको EPS का पता होगा कि EPS क्या है और कैसे निकाला जाता है और जिन बच्चों के आज first class है अभी मैं समझा दूँगा कि EPS क्या होता है और profit का पूरा structure क्या रहता और कैसे निकालना पड़ेगा ठीक है तो चलिए एक बार फॉर्मिट देख लेते हैं कि क्या रहता है सारा हमारा सेनेरियू एक ही इस्ट्रक्चर बनाते ना देखिए इसको आप कह सकते हैं इंकम स्टेटमेंट ठीक है अब आपको सबसे पहले आपको given हो सकता है sales sales आपने यहां लिख लिया इसके बाद इसमें से minus कर देंगे हम variable cost variable cost हमने यहां लिख लिया जैसे ही variable cost minus हो जाएगा हमें जो result मिलेगा that is contribution इसको contribution नाम देंगे हम जैसे ही variable minus करेंगे इसके बाद हमें minus करना होगा जो भी question में fixed cost given हो fixed cost वो minus कर देंगे question में आपको always given होगा point यह जो आएगा यह हमारा क्या आएगा earning before interest and tax earning before interest and tax होगा यह ठीक है earning before interest and tax जो होगा वो हम यहां पर ले लेंगे जैसे ही earning before interest and tax अब सवाल में यह हो सकता है कि direct आपको यह point दे दे 90% chances रहेगा ऐसे chapter के सवाल में कि आपको direct EBIT दे ऊपर का हिस्सा ना दे अब अगर उपर का हिस्सा दे रखा हो तो फिर आप ऐसे करेंगे अदर्वाइस आपको पहले सबसे टॉप पे यह लिख लेना है फिर हम क्या minus करेंगे इसमें से sir interest minus करेंगे interest ठीक है sir जब interest minus कर देंगे तो एक और result आजएगा that is आजएगा EBT earning before tax अब इसमें से हम minus कर देंगे sir income tax जिसको हम corporate tax के नाम से भी जानते हैं income tax के भी नाम से जानते हैं तो उसको क्या करेंगे हम simply यहाँ पे minus कर देंगे कि इसको minus करने के बाद हमारे पास जो result आएगा हूँ आएगा EAT अब इसमें से minus करेंगे हम preference dividend अगर question में है तो preference dividend minus करने के बाद अब आएगा हमारे पास earning for equity earning for equity अब earning for equity जो भी आता है हमारा whatever अब इसके अंदर से हमें क्या minus करना है इसको divide कर देना है जो यह point आया है ना फिर हम लिखेंगे number of shares जो भी आएगा हमारा question में given होगा जब इसको इससे divide करेंगे तो हमारा आद आएगा सर EPS EPS क्या होता है सर earning for equity अब यही हर बार question में निकालना होगा जिस question में जिसका भी सबसे हायर EPS वह company वह proposal क्या माना जाएगा हमारा best माना जाएगा बहुत simple सा तरीका है अब सर हो सकता है इसमें leverage का discussion किया जाए सबसे पहले हम कुछ-कुछ बातों को देख लेते है fix cost always आपका fix रहेगा interest किस पे निकलेगा सर interest आपका हरे इक उस point पे निकलेगा जो questions में given हो जैसे सर यह हो सकता है debenture पे निकालना पड़े आपको और हो सकता है आपको किस पे निकालना पड़े loan पे और third हो सकता है किस पे दालना पड़े bond पे मैं थोड़ा सा इसको fast इसलिए भी लेके चल रहा हूं क्योंकि पहले leverage वाले chapter में detail में discussion है लेकिन पहली class है तो समझ में आ जाएगा ऐसा कुछ नहीं है कर नहीं समझ में आने वारा ठीक है tax का rate आपको given होगा हमेशा tax का rate question में given होगा जिस question में tax का rate नहीं given तो मान लिजिए उस question में tax है ही नहीं आगे देखते है सर और क्या चीज़े सीखना है इसके अंदर कुछ formula use हो सकते हैं सर क्या formula use हो सकते हैं जिसे बोलते हैं degree of जिसे डी ओल के नाम से बोल रहा हूँ मैं बोल रहा हूँ आप जब noting करेंगे तो लिख लीजिएगा इसको इसका formula होता है हमारा इबी आइट कोंट्रिबीशन divided by EBIT सर contribution क्या है इनको divide कर देंगे answer आजाएगा दूसरा use हो सकता है इसके अंदर DFL भी पूछा जा सकता है DFL का formula क्या हो सकता है सर EBIT divided by EBT और सर इन formula को बहुत अच्छे से detail में आप पढ़ना चाते हो न तो इससे पहले वाला chapter कौन सा है leverage वो पढ़ना पढ़ेगा उसके अंदर बड़ा detail में मेरे ख्याल 10-15 question इसी के उपर थे जो भी थे 8-10 question सारा का सारा इसी पर था इसके बाद होता है DFL degree of financial leverage इसका formula होता है contribution divided by EBT या फिर इसका एक और formula हो जाता है हमारा इसके बाद क्या है DFL क्या होता है EBIT question में निकल गया मैंने EBIT दो बार लिख दिया यह EBT होगा EBT होगा ठीक है na EBT DFL क्या होगा contribution divided by EBT और यह formula कुछ एक points use होने वाले हैं sir EPS कैसे निकलेगा sir earning for equity divided by number of shares sir number of shares कैसे निकालेंगे हम always आपको questions में shares का amount given होगा तो आपको assume कर लेना है वहाँ पर अगर कुछ नहीं बोलता अज्यूम face value मानना है always कितने का 10 रुपे का और 10 रुपे से डिवाइड करके आप निकाल सकते हो क्या number of shares और अच्छा DCL होगा सही है DCL होगा ठीक है कुछ formula आपका यहाँ पर कौन सा use हो सकता है जो कि हमने last class के discuss नहीं करना चाहता P.E. ratio का हो सकता है यहाँ पर किसका हो सकता है सर P.E. ratio price earning ratio सर इसका formula क्या होता है price earning ratio का current price divided by E.P.S. यह आजाएगा आपका ratio है तो into 100 रहेगा percentage के terms में आजाएगा P.E. ratio यह आप percentage में नहीं निकालने चाहते इस टू में निकालना चाहते हो तो इस टू में आजाएगा without percentage लगाएगा ठीक है तो यह हमारे कुछ formula यूज होने वाले हैं इस chapter के अंदर chapter के अंदर sir main core क्या है हमें एक decision बताना है और decision कौन सा अच्छा माना जाएगा जिसका E.P.S. सबसे ज़्यादा होगा वो company के लिए beneficial रहेगा different alignment ठीक है न तो चलिए हम कुछ question directly start करते हैं इतना lengthy और इतना बड़ा chapter नहीं है हम पहले बात करें तो आज से 7-8 साल पहले चार साल पहले से कभी भी इस chapter में से examiner सवाल नहीं पूछा करता था लेकिन पिछले चार साल के बाद frequently इस chapter में से वो question पूछने लगे हैं कि आपको indifference point बताई और इसमें indifference point वाला portion ज्यादा important है जो कि हमारा next class या next से next class के अं question पढ़ते हैं हम हम पहले कौन सा question करें सर पहले इसी question को करना prepare करेंगे क्योंकि पहला question जो है हमारा यह है EPS और different type of leverage इसको नहीं करेंगे पहले second question करते हैं ठीक है पहले हम second करेंगे फर्स्ट बाद में DCL DCL ठीक है कहता है अब हासकर manufacturer limited है has a equity share आपको दे रखा है पांच लाक और face value 100 रुपए है तो मैं पहले यहां पर पहले निकाल लू number of क्योंकि इसकी जुरत पड़ेगी ना हमें equity share कैसे निकलेगा और डिवीज्वल वाए तो यह आगे हमारा पांच हजार यानि हमारे पास पहले से पांच हजार शियर है पहले से पुराने टाइंट से ठीक है आगे आ जाते हैं to meet expenditure of expansion program हम अपने प्रोग्राम को मतलब अपने बिजनस को लार्ज करना चाहते हैं बड़ा करना चाहते हैं the company want to raise three lakh have the following company को जरूरत है company क्या चाह रही है कि company को need है कि और यानि extra कितने fund चाहिए उसे तीन लाग अब मैं एक सवाल पूशना चाहता हूं मैंने question पढ़ा नहीं अभी बाद में अब देख लेंगे हो तो तीन लाग का है और मैं बोलू कि company ना पूरा तीन लाग का equity में ही कर देगी तो बताओ company के पास total equity कितने हो जाएगे मैंने question क्या बोला कि जो तीन लाग रुपए एक्स्ट्रा है चाहिए company को इसने suppose करो कि तीन लाग पूरा का पूरा equity के अंदर ही पैसे लगा के मतलब के पैसे जो fund raise किया वो equity के थूरू किया तो जो हमारे पास total number of shares हो जाएगे वो कितने हो जाएगे पांच पहले से है तीन ये वाले हो जाएगे तो number of shares total कितने हो जाने है आठ हजार हो जाएगे समझ में आई बात आपको अगर मैं कहता हूँ यह पूरा का पूरा मैं debenture ही रखूंगा मैं shares में नहीं लगाऊँगा तो total number of shares क्या हो जाएगे तो हमारे जितने पहले थे पांच हजार वही पांच हजार रहेंगे समझ में ही बात आपको यहां तक समझ में आ रहा है इस तरीके से point given हो सकता है question में चलिए ठीक है आठ हजार आठ हजार पांच हजार सभी का जवाब आ गया है पढ़ते हैं plan A कहता है company के दिमाग में इस तीन लाग के लिए plan क्या चल रहा है company चाहती है कि काम करते है यार सारा का सारा equity issue कर देते है ठीक है तो earning हम निकालेंगे earning को डिवाइड कि से करेंगे बाठ हजार से डिवाइड करना हुआ क्यूंकि 5000 पुराने वाला share और 3000 यह वा इंदर number of equity कितने हो जाएंगे 1000 एक लाग से आएगा और पांच यानि 6000 से अब डिवाइड करना पड़ेगा plan C में क्या कहता है full money borrow 10% यानि सारा का सारा पैसा एक काम करते हैं डिवेंचर से ले लेते हैं तब तो equity कितना रहेगा बताओ 5000 ही रह जाए क्यूंकि new fund में तो equity आय तो यानि चार plan बता दिया the company having the present earning यानि company का सीधा present earning का मतलब है EBIT जब कभी भी present earning देगा तो that is the indicate क्या करेगा EBIT the corporate tax यानि tax का rate 30% is select the suitable plan out of the above four plan raise required fund बताइए company को A plan चूज करना चाहिए B plan चूज करना चाहिए C plan चूज करना चाहिए D plan चूज करना चाहिए यह सारी बाते तो एक ही बात पर discuss मतलब यह जितने भी decisions निकलेंगे उसका base क्या लेंगे हम EPS ले लेंगे यानि जिसका सबसे higher EPS वो plan company को क्या करना चाहिए choose करने चाहिए तो चलिए हम कितने plan बना लेते हैं यहाँ पे चार plan को हम लेके चलने वाले है ठीक है ना चार plan को ले लेते हैं यहाँ पर फटा-फट से एक plan दो plan तीन plan और यह चार plan ठीक है बहुत सिंपल सा topic है यह plan A, plan B, plan C और plan D चार plan हो गया सबसे पहले सभी plan के accordingly आपको क्या रख लेना है अपना EBIT रख लेना है यह particular सबसे पहले क्या रख लिया हमने EBIT और EBIT सभी plan में समान ही रखना है तो सभी जगह पर डेट लाख ही आएगा और ऐसे question 15 marks में आ जाते हैं तो मान के चलो lottery लग गई आपकी एक तरीके से क्योंकि 15 marks में देखो कितना simple सवाज देखने में थोड़ा सा लग रहा है लेकिन देखना easily कितनी जल्दी यह solve होता है और answer हमारे कितनी जल्दी आता है तो इसमें से सबसे पहला काम EBIT के बाद हमार माइनस करना interest तो चलिए सबसे पहले माइनस करते हैं हम interest सर इंटरस्ट की बात करें तो plan A में तो पूरा कभी लोन तो ही नहीं है ना plan A में तो लोन ही नहीं सहाब तो फिर interest की कहां से बात आएगी plan B में loan है सर कितने का loan है plan B में दो लाग का और 10% का rate है तो plan B का interest क्या आ जाएगा हमारा 20,000 यह सभी बच्चों को समझ में आना चाहिए plan B का interest 20,000 कैसे है plan B का interest plan B का interest में निकाल रहा हूँ सर दो लाग रुपे का loan है और into में 10% that is 20,000 रुपे ले लिया और plan B का अगर equity की बात करें तो equity कितना होगा सर old वाला equity तो new equity की बात करें अगर हम new equity की बात करो तो कितना होगा एक लाग रुपे का fund divided by 100 यानि सर एक हजार मैं एक का पूरा करके दिखा देता हूँ बाकी और ली कर लेंगे हमें है न तो एक हजार और पुराना equity तो हमारा चली रहा है that is कितना था हमारा यह पांच हजार रुपे तो जितने plan में equity एड होता रहेगा वो लिखते रहेंगे ठीक है चलिए plan 3 पे आ जाते है plan 3 में क्या कहानी है sir plan 3 में सारा का सारा loan है plan C के अंदर तो सारा का सारा loan है तो loan कितने का होगा तो sir 3 लाग का तो additional fund चाहिए तो इसका मतलब आ जाएगा यहाँ पे 30,000 सभी बच्चों को समझ में आया plan number 3 पे loan कैसे लिया हमने 30,000 ले लिया बिल्कुल सही चलिए आईए अब plan number 3 के अंदर बताओ कितना equity होगा sir plan number 3 में 5000 ही equity रहेगा क्योंकि नए equity की बात ही नहीं है plan D में आ जाओ sir क्या यहाँ interest होगा जी जवाब है नहीं होगा sir यहाँ पे interest because of यहाँ पे loan तो है नहीं है यहाँ पे preference share or preference dividend कहा minus करते है देखे मैंने बताया था PD मतलब preference dividend इसके बाद होता है minus tax के बाद तो चलिए आपके पास एक result निकल के आया है यहाँ पे क्या result निकल के आया earning before tax यह कितना रह गया यह कितने आ गये यह कितने आ गये और यह रह गया यहां तक सभी बच्चों को समझ में आ रहा है अब minus किसको करना है सर सर अब minus करने की बारी आ गई tax की और tax को जब हम minus करेंगे तो देख लेते हैं tax कितने परसंट है 30 परसंट इसका 30 परसंट निकालेंगे किसका सर मैं पहले वाले category का कर देता हूं कुछ बच्चों को पता नहीं चलता किसका निकाला है हमेशा इस वाले कॉलम का 30 परसंट निकलेगा टेक्स भी कहते हैं ठीक है न अर्निंग आफ्टर टेक्स को क्या बोलते हैं प्रॉफिट तो एक लाग यह क्या जाएगा 90 यह क्या जाएगा 16000 माइनस करोगे तो 80 और यह क्या जाएगा 105 क्लियर है यहां तक ठीक है चलिए 45000 बिल्कुल ठीक जवाब है अगले पॉइंट प माइनस करना ओता है अपर टेक्स के बाद प्रेफरेंस डिविडंट प्रेफरेंस डिविडंड में पी इडी लिGS वल लेकिन मैं साथ के साथ बोल भी रहा हूं तो जब आप नोटिंगए कोई पूरेंट दिक्कत आता है तो आप पूरा फुल फॉर्म लिक्षियों नहीं त सौथे प्लैन में आ गया आठ परसंट और कितने का 2,00,00,000 तो 8% 2,00,000,00 का कितना होता है हमारा सर 16,000 रुपे प्रफिरेंस डिविडेन आ गया अब आ जाएगा हमारे पास क्या अर्निंग फॉर एक्विटी अर्निंग फॉर अब ध्यान रखे अगर हमारा preference dividend ना हो तो EAT divided by number of shares करेंगे तभी EPS आ जाएगा क्योंकि जहाँ पर preference share नहीं है वहाँ पर EAT से ही सारा काम चलेगा और जहाँ पर tax नहीं है वहाँ पर EBT से ही सारा काम चल जाएगा जहाँ पर interest नहीं है वहाँ पर EBIT से काम चला जाएगा तो यानि ये सारा सबसे last है अगर कोई point नहीं दे रखा हो तो उससे उपर जाके उससे divide करेंगे तो हमारा आ जाएगा easily EPS तो ये तो एक लाग पाँच हजार ही आएगा ये 91 आ जाएगा ये 84 आ जाएगा और ये 16,000 माइनस करोगे तो कितने आ जाएगे 89,000 अब सर हर किसी का number of shares लिख लेते हैं ताके divide करने में हमें आसानी हो जाए number of shares पहले वाले case के अंदर full liquidity था तो number of shares क्या होंगे 8,000 सर दूसरे पहले वाले case के अंदर मैं लिख देता हूँ number of shares case number A के अंदर कैसे 5000 पुराने और 3000 नए और B के अंदर क्या है सर 5000 पुराने और 1000 नए और C के अंदर क्या है सर पूरा 5000 और D के अंदर क्या है सर 5000 और 1000 यही निकला है न तो सर यहाँ पे number क्या हैगा सिर्फ और सिर्फ किसमें interest था तो यहां पर आजाएगा 6000 यहां पर क्या आएगा 5000 ही रहेगा और यहां पर क्या आजाएगा 6000 पहले तो आप यह देख लीजिए number of shares अगर आपको number of shares समझ में नहीं आ रहा तो मान के चलिए फिर आगे आपको दिक्कत आएगी पहले number of shares justify कर लिजिए अभी को clear है number of shares यहां पर कितने share ईशू की है टूटल पूरे तीन लाक रुपए के तो देखो यहां पर मैंने बताया था न नीड तीन लाक रुपए का फंड था तो तीन लाक का तो तीन हजार यह शेर और 5000 पुराने तो चले आ रहे हैं यह तो पुरा कितने जूड जाएंगे एक लाक का equity यानि एक हजार और पुराना चला रहा है तो छे अजार तीसरे प्लैन के अंदर तो नया एक कुटी है ही नहीं सारा का सारा लोन ही है तो पुराने वाला ही रह जाएगा 5000 तीस चौत्थे वाले प्लैन के अंदर एक लाक का equity से पैसा लिए देख लेते हैं वो तो अब EPS कैसे निकालोगे सर EPS का फॉर्मूला लिख देता हूं मैं EPS is equal to earning for equity मैं सिर्फ earning लिख रहा हूं divided by number of तो आपको कहीं नहीं जाना है इसको इससे divide करते जाना है और आपको answer बताते जाना है तो इसको इससे divide करें तो क्या आता है divided by 8000 13.125 90,000 divided by 6000 15.166 84,000 divided by 5000 16.8 89,000 divided by 6000 14.83 अब देखें यहां पर सबसे best plan कौन सा है सर अगर आप सबसे best plan बोलते हो तो मैं बोलूगा सबसे best plan कौन सा है यह वाला सबसे best plan हमारा यह माना जाएगा आपको यह लिखना है कि हमारा सर यह वाला plan best plan है ठीक है समझ में है और एक चीज़ और notice करना कई बार लोगों का अफदहरना लोगों का मानना होता है कि करजा लेके business करना हमारे business के लिए बेकार माना जाता है यहीं मांते मैंय अगर किसीसे बोलू अपना एक business start करلो startup करलो पैसे कहा से आएंगे मैंने का loan ले लो bank से बोला loan लेके हम काम नहीं करते हैं हम loan नहीं लेगे अपने पैसे होंगे तभी start करेंगे उनकी भी बात ठीक है इनीशल लेवल पे लेकिन बड़े बिजनसमेन हमेशा क्या चाहते हैं कि हमारा पर कैपिटा यानि एकुटी शेयर के जो EPS है वो ज़्यादा आए तो अगर देखा जाए ना तो प्लैन नंबर C देखो आप ध्यान से तो प्लैन नंबर C में सिर्फ क्या लिया गया था लोण तो ज्यादा इंवस्टर किसमें खुस रहेंगे लोण लेके बिजनस करने में कंपणी का प्रॉफिट क्या रहा है ज्यादा APIs कर लों कर कमपणी का नंबर के टर्म क्लूफिट कम आ रहा है लेकिन जब हर लोगों के बीच में बटेगा तो ज्यादा ब बढ़ेंगे क्योंकि यह भी मानना होता है कि जितने ज़्यादा number of honor बढ़ेंगे तो वहाँ dispute होने के chances हो जाते हैं और profit minimum हो जाता है तो इसलिए वह क्या करते हैं लेके जादा काम करते हैं जाद से जादा अपने पास रख लेते हैं और बोलते हैं लोन ले लेते ब्याजी तो जाएगा लेकिन वह profit भी तो हमारे पलाद बनके आ जाएगा कही और एक पियेस भी बढ़ा है और दूसरा आपको profit ultimately क्या हो जाता हमारा कम हो जाता क्यूंकि फिर हम 1020 पर टएक्स देते न एक 20 के उपर अगर 30% देते आप पर 40,000 तो हमारा income कितना जाता एक लाख 5000 और number of shares बहुत सारा होने की वजह से क्या हो जाता पर पर income कम हो जाता तो best plan यही है और यही बताना और इस type के questions मैं बोलू तो exam में बहुत बार पूछा गया है यह और मतलब कि 5-6 सालों में frequently आ रहा है और कितने नंबर का सवाल पूछा जाता है 15 marks का question पूछा जाता है और sir 15 marks में मैंने समझता कि आपका quiz के अंदर बहुत कुछ करना है बस simply आपको plan बनाना है और फटाफट फटाफट और इस questions को करने में मैं तो board पे समझा के कर रहा हूँ paper pen पे करोगे तो 10 minute भी सवाल को करने में नहीं लगना आपको सिर्फ number आपको divide करने है clear रहे आपको sir interest वाला explain कर दें interest कैसे निकला sir पहले वाले plan के अंदर देखो हमारे पास capital यह है तो पहले वाले plan में तो हमने loan लिया ही नहीं तो interest भी नहीं हुआ दूसरे वाले plan के अंदर हमने loan 2 lakh का लिया तो 2 lakh पे 10% 20,000 हो गया तीसरे वाले plan के उपर अब तीसरे वाले plan की बात करते हैं तीसरे वाले plan में तो सारा का सारा loan ही है तो 3 lakh का loan था 3 lakh पे 10% निकालोगे तो 30,000 हो गया चौते वाले plan के अंदर loan का कोई नामों निसान नहीं है क्या है तो यहाँ loan आया नहीं तो इसलिए मैंने desk लगा दिया ठीक है सभी बच्चों को अगर clear है book कौन सा लेना है book rp रस्तोगी लेना है जिन बच्चों को nearby shop पे नहीं मिल रहा मैंने comment आप जाएंगे group के अंदर वहाँ पे description मैंने ping करा हुआ है वहाँ से आप direct Amazon से buy कर सकते है book जो कि latest book available है क्योंकि दुकान में कई बार पुरानी book मिलती है क्युछ मिलता है इसलिए बैने latest book का वहाँ पे डाला हुआ है अगले point पे चली क्या चली एक और सवाल आपके सामने है यहाँ पे कहता है which alternative consider the best आपका कौन सा alternative best है 2010 में भी डियू में पूछा गया था यह सवाल इसके बाद कौन सा है यह भी सेम ही है चलो पहले यह वाला कर लेते है पढ़ लेते हैं पहले question क्या कहता है question में existing capital structure existing capital structure का मतलब अभी present में जो हमारे capital है क्या है तो present में capital क्या कहता है हमारे पास भाईया equity जो है वो 40,000,000 रुपे का है 100 रुपे का यहनी number of shares की बात करें तो 40,000 का shares है retain earning भी है retain earning पता ही क्या होता है profit को ही बूलते हैं कई बार EBIT नहीं देगा तो retain earning को ही profit मानके आगे बढ़ना होगा अब को ठीक है इसके बाद आपको preference share पहले से दे रखा है 12% कमा रही है तो जब कभी भी आपको पता ना चले 12% किस पर कमा रही है तो always याद रखना company earning का जब ratio देता है के इतने percent कमा रही है तो वो total capital के उपर हमेशा percentage कमाती है तो हमारा यहाँ पर capital कितना है 40,000,000 तो 40,000,000 पर हमें 12% की कमाई होगी that is कितने हो जाएंगे 40,000,000 पर 12% 4,800,000 की इसकी क्या होगी earning हो जाएगी capital equity पर mainly कमाते है अब यहागे देख लेते हैं और क्या कहते है the company want to raise 25,000,000 रुपे company को extra चाहिए यानि यहाँ से यहाँ तक company की पुरानी कहानी है अब company 25,000,000 रुपे और fund चाहा रही है for its expansion उसके expansion प्रोजेक्ट के लिए consider the following alternative और company बोलती के भाई यह 25,000,000 कैसे कैसे लिए जाएंगे हम कुछ proposal बता रहे है बोलती है एक काम करते हैं के हम 20,000 equity 25 रुपे पर share का issue कर देते हैं तो 20,000 equity 25 रुपे में पर share करोगे तो कितने आ जाएंगे पांच लाख रुपे आ जाएंगे है ना और कहता है issue preference share कर देंगे 10% 25 रुपे इंटू 20,000 कितने होता है पांच लाख company को चाहिए कितना अच्छा यह share 25 प्रीमियम है पर share तो यानि 125 का हो जाएगा ना पहले 100 का तो था ही तो 125 इंटू में 20,000 तो आपका वो 25 राख ही आएगा ठीक है ना उससे कोई लेना नहीं प्रीमियम पे आ रहा है तो प्रीमियम से number of shares decide करने में easy रहेगा कहता है चलो सारा का सारा preference करते हैं और सारा का सारा क्या करते हैं debenture करते हैं यहां तक कहानी समझ में आ रही है पिछले वाले case होगे हमारा लग बग लग बग it is the project that P ratio of the company P ratio in case of equity preference and debenture आपका क्या है 20, 17 और 16 पहले वाले में P ratio क्या है 20 दूसरे वाले में क्या है 17 तीसरे वाले में 16 respectively which alternative would be consider to the best give the reason your choice आपका सबसे best कौन सा होगा तो बड़ी सीधी सी बात है best कौन सा माना जाएगा सर जहां का EPS जादा है और क्योंकि यहां पर price earning share की बात कर रहा है तो यहां पर हम market price भी shares का निकाल सकते हैं market price shares का निकालने का formula क्या था देखो हमने स्टार्टिंग में देख लिया था इसलिए मैंने लिख दिया था कि आपको क्या पता है price earning ratio पता है आपको EPS पता चल जाएगा तो market price भी आप easily difference करके निकाल लोगे क्योंकि यह तो find किया जा सकता है आपका और यह आपको सवाल में given है तो इस situation में देखा जाए market price तो इस वाले question पढ़ने के लिए time दे रहा हूं आप पढ़ लिजे question और यह देखिए आप यहां पर retain earning का क्या काम है सर रिटेन अर्निंग आपका profit पुराने earning दे रखें आपको question में कहा दिया company अन प्रॉफिट इबी आइटी बारा परसेंट एंड टेक्स ऑन 30 परसेंट उसके ओपर टेक्स कितना लग जाएगा हमारा 30 परसेंट टेक्स लग जाना है चेप्टर है हां चेप्टर है चलिए चालिस पचास एक लाव पच्छिस लग जाएगा है चालिए ध्यान दीजिए अब यहां पर इपी इबी आइटी क्या कह रहा है सर इबी आइटी ना बारा परसेंट है और दा टेक्स ओन इंकम तो इबी आइटी निकालने के लिए थोड़ा सा मैं पॉइंट डिसकस कर लेता हूं गीवन इन परसेंटेज जब आपको इबी आइटी सिंपल दे जैसे पिछले सवाल में था तब तो कोई दिक्कत नहीं है लेकिन परसेंटेज दे दे तो हमेशा निकालेंगे हम टोटल फंड पे और सर टोटल फंड क्या होता है एक्विटी शेयर कापिटल प्लस प्रिफरेंच शेयर कापिटल प्लस रिजर्व एंड सर्प्लस प्लस लोन प्लस डिबेंचर प्लस कोई एडिशनल जो हम फंड रेज कर रहें न्यू फंड उसको मैं नाम दे देता हूं न्यू फंड जो ये सारे फंड एड होके आएंगे उस फंड के उपर आपको लगाना है सम परसंटेज किसका इवी आईटी का ये ध्यान रखना आपको इब्याटी निकालते टाइम पर अगर स्रिफ एक्विटी है तो तो एक्विटी पर लगा दोगे अदर्वाइस आपको जितने भी आपके यानि मैं टोटेल एटी में कहूं तो जो भी ये सारे डिबेंचर बगर हैं करेंट लाइबिलिटी इसमें बिजनस के अंदर वो देखा जाएगा जितने एसेट्स होंगे वो इन्वेस्मेंट ठीक है तो कई बार ऐसा हो सकता है कि हमें किस पर लगाना पड़े सर टोटल एसेट्स इंटू में इवी आईटी का परसेंटेज हो सकता है वैसे अभी कोश्चन में आएगा नी तो सर जो प्लस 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 और प्लस जो फंड रिक्वाइड है वो भी ले लेगे ठीक है तो टोटल कितने होंगे 40,50,50,1,25 एक करोड पच्चिस लाग एक करोड पच्चिस लाग पर आपको 12% अप्लाई करने है तो प्लैन नमबर वन एक करोड पच्चिस लाग 15 लाग सभी में EBIT यही रहने वाला है अब बात करते हैं इंटरस्ट का सर अब इंटरस्ट देखिए पुराने टाइम का भी इंटरस्ट कंसिडर होगा ऐसे नहीं कि आपको पुराने टाइम वाला इंटरस्ट नहीं लोगे प्लान वन में तो इंटरस्ट है ही नहीं समझ रहे हो और पुराने टाइम का कोई इंटरस्ट है बिल्कुल है कितने का इंटरस्ट है 25 लाग का सेवन परसंट यानि एक लाग पुछत्तर हजार करेक्ट है प्लैन बी के अंदर देखा जाए तो प्लैन बी के अंदर प्रिफरेंच यह रहे तो यहां भी इंटरस्ट नहीं है तो वहीं पुराना आजाएगा एक लाग पुछत्तर हजार प्लैन 3 में सारा का सारा इंटरस्ट आने वाला है तो 25 लाग पे 9 परसंट तो आपका प्लैन C का मैं यहां कैलकूलेशन कर देता हूँ प्लैन C का कैसे आएगा सर पहले से existing में हमारे पास 25 लाग था और उस 25 लाग पे हमारा 7% तो था ही था और प्लस नए वाला कितना आ गया 25 लाग और उसके उपर कितना लगाना है हमें 9% तो यह आएगा टोटल कर लिया 4 लाग आ गया सब कुछ बच्चों को हो सकता है इंटरस में थोड़ी कंफ्यूजन हो बागी कंफ्यूजन वाली कोई चीज है नहीं तो आप देख लिजिए तो यहाँ पर क्या लिख लें सर यहाँ पर लिख लेते हैं E B T 13 पच्चिस 13 पच्चिस और 4 लाग 11 लाग अब माइनस कर दो सर यहाँ से टेक्स टेक्स रेट कुछ्चन में गीवन था टेक्स रेट 30 परसंट है तो 30 परसंट आ जाएगा 39 75 और जब आप इसमें से माइनस करोगे आ जाएगा E 80 that is आपका आगया 92 7500 सेम यहाँ आने वाला है 92 और यहाँ पर अलग हो जाएगा 30 परसंट है तो 33 और यहाँ जाएगा 7,70,000 अब माइनस क्या करदें सर PD क्या पहले पार्ट में PD है बिल्कुल तीनों पार्ट में यह वाला PD तो हो गई होगा 25,00,000 का कैसे निकला दूसरे प्लैन में 50,00,000 हो गए है तो मैं यहाँ कर देता हूँ प्लैन 2 का या B का कह लो तो सर 25,00,000 का 9% तो था ही प्लस फिर से 25,00,000 का 10% है न प्लस धाई लाग 4,75 तीसरे वाले में तो सरफ वही रहेगा क्योंकि कोई डिविडिन्ट नहीं है बस पुराने वाले डिविडिन्ट रहेगा 9,27,500 यह आ गया 45,00 7,0 टोटलिंग आप चेक करते रहेगा मैं तो फटा फट कर रहा हूँ यह आ गया हमारा अर्निंग अब नंबर अफ शेयर लिख लो सर नंबर अफ शेयर लिखने की बात करें तो पहले वाले केस के अंदर इकुटी कितने 20,000 और पहले से 40 थे तो 60,000 दूसरे आले केस में पुराने एकुटी रहेंगे नए तो आएंगे नहीं तो 20,000 सुरी 40,000 और यहां भी यह देखिया आपको गौर करना है इस कुश्चन में किस पे एक तो इंटरस पे देख लिजे किसी बच्चे को डाउट आ रहा है सर इंटरस मैंने प्लैन C का थोड़ा अलगा रहा था इंटरस इसलिए बता दिया एक आप PD पे देख लिजे प्लैन 1 में प्लैन 3 में तो सेम है क्योंकि वहां पे कोई additional fund प्लैन 2 में सारा का सारा प्लैन 2 में प्लैन 1 वाला तो पहले existing वाला डिविडेंट था वो तो लिया ही लिया और साथ के साथ जो new आ गया वो भी add करके मैंने दिखा दिया थोड़ा इसको साफ लिख देते हैं चलिए कैसे आया यह पीडी सुरी प्लैन किसका मैं कर रहा हूँ प्लैन 2 का 25 लाग पुराने वाला इंटो में 9% प्लास 25 लाग नया फंड इंटो में 10% यह लिए चलिए number of shares भी बता देते हैं कैसे आया पहले वाले case के अंदर 20,000 नय वाले share थे यह नय वाले share है और पुराने share हमारे कितने चले आ रहे हैं 40 तो पहले वाले case में 40 पुराना और 20 नया तो total share कितने हो गए 60,000 दूसरे वाले case में नया share तो है यह नहीं पुराना ही रहे गया 40 तीसरे वाले case में नया share तो है यह नहीं पुराना ही रहे गया 40 बात कतम अब EPS निकाल दे है यहाँ पर EPS divide करते जाते हैं 11. 11. इसका 11.31 13. 6 अब देखा जाए तो आपको पहले ही पता चलिया बेस तो हमें इस थर्ड प्लैन लग रहा है ना best plan कौन सा हमारा third plan लग रहा है एक बार market price पे भी comparison कर लेते हैं क्योंकि question ने specially market price आपको PE ratio दे रखा है जब आपको PE ratio दे दे तो आप market price निकाल सकते हैं क्योंकि आपके पास current price नहीं है लेकिन यह पता है और यह पता है तो market price कैसे निकलेगा आपका आप जब इन दोनों को multiply कर दोगे यानि अगर मैं market price निकालू is equal to क्या होगा EPS into में PE यही होगा ना EPS इसको solve कर दिया तो अब देखा जाए market price हम निकालना चाहते हैं हमें यह पता है EPS और PE ratio पता है पहले केस के लिए क्या दे रखा था 20 फिर 17 और फिर 16 चलिए अब निकाल लेते हैं market price क्या होगा sir PE ratio into में EPS कर दिजिए multiply इसको सर 234 रुपे 192 12 218 रुपे ठीक है अब हमें plan हमें दो चीजों पर फेक्टरिंग करना होता अगार्डिंग तो दा मार्केट वेल्यू अब शियर्स फर्स प्लैन इस बेस्ट बट अक्वाडिंग टू EPS थर्ड थर्ड प्लैन थर्ड थर्ड प्लैन इस बेस्ट दोनों यह माइनेस देख लो सही किया है क्या रह देखो यह यह 11,030,030 और 2,25 यह आप बनाव्ट है यह है यह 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 झाल झाल इंट्रेस्ट सिंट्ट्थक्राइव करे जबत्शी के जबत कि ने talks m इने जबनाँ के ज़िए में परली चार्डल डिक जबल सीन में क्या आंहेगा हाँ क्या है क्या है टू सैबन ठीक है देखिये सर्फ प्रीमियम का पॉइंट क्या हुआ ब्रीमियम का नथिंग हमें नंबर आफ शेयर चाहिए था प्रीमियम का कुछ रोली नहीं है, हाँ, question में न examiner चला कि ये कर सकता था examiner ना, मुझे ये question में थोड़ा कमी, मैं बोलूँगा question में examiner ने बताया नहीं, question यहाँ पे number ना देखे, कह देता fully issue, यहाँ पे अगर कह देता ना, कि fully issue equity share capital at 25% premium ठीक है, अगर सवाल में यह कह देता है, यहाँ पे number ना देखे, company में 25 लाख रुपे का equity share issue करा 25% premium पे, तब question थोड़ा और interesting हो जाता, तब आपको number of shares निकालना पड़ता, और कैसे निकालते आप, 25 लाख और divided by 125, जो कि निकल के आता आपका 20,000 लेकिन यहाँ पे सवाल में 20,000 दे ही दिया तो कोई roll ही नहीं बचा प्रीमियम का हमारा तो 6 पच्चे से तो लिखा है 218 आएगा इसका market price अब 0.4 बगएरा आगया calculator पे मैं तो पूरी digit ले रहा हूँ ना 13.625 218 आ रहा है अब एक बात ध्यान रखिए का बुक में कुछ बच्चे चेक कर रहे हैं बोल रहे हैं का सर बुक में बुक में उन्होंने इंटरस्ट गलत निकाला हूँ तीसरे का आप देख सकते हैं कोई दिक्कत यहां तक बताईए सर पी रेशो निकालना प्लीज रिपीट पी रेशो कैसे निकाला जाएगा यह रहा प्ाइश अर्निंग रेशो जिसको पी रेशो कहते हैं शॉट फ फर्म में करेंट मार्किट प्राइस डिवाइड़ बाई EPS रख देते हैं और हमने सवाल में निकाला है मार्केट प्राइस तो उसका एक फॉर्मूला ड्राइब कर लिया अगर हम इसको क्रॉस मल्टिप्लाइ करते तो मार्केट प्राइस निकल के आ जाएगा बाकि पी रेशो मेरे ख्याल आप जो बच्छे नए है आज वो कॉस्ट ऑफ क्यापिल में कब कौन सी क्लास में करवाया था लास्ट क्लास में करवाया था तो वहां पर बड़े डिटेल म सब्सक्रास में और यकुटी पर कोई सब्सक्राइब निकाल गए यहां पर नौ thì और इसके अंदर कैसे निकला उस्का प्लैन 2 मैं साइट में बताई रहा हूं अश्रफ आपका कौन सा बैक लॉग है कौन सा यह बता दो कि वन सेवेंटी फाइव इंट्रस्ट यह इकुटी इव डिवेंचर पर यह सर डिवेंचर कैसे अई डिवेंचर पहले से देखो पुराना डिवेंचर 25 लाग का था पुराना डिवेंचर उसके उपर 9% है सेवन परसेंट यह रहना इसके उपर सेवन परसेंट ही आया क्लियर है कि देखिए सर्थ कुर्श्चन की बात करते हैं यहां पर भी तीन प्लैन है और EBIT आपको कुर्श्चन में खुदी गीवन है क्या EBIT दे रखा है था कमपनी earning before tax 40,000 per annum subject to tax का मतलब है tax लगेगा 40,000 है कहता है भही आप पहले 40,000 में तीनो केस को apply करके दिखाओ फिर मान लो EBIT आपका अगर 10,000 और बढ़ जाता है तो फिर क्या फैसला होगा तीनों केस में यानि कितने पॉइंट होगे दो कॉलम बन जाएंगे तीन-तीन के पहले आप इसको सर्फ और सर्फ किसके उपर काम करोगे सर चालिस अजार के उपर काम करना है उसके बाद नियू कॉलम जब बनाओगे तो दस्तो यानि दो कोश्चन होगे तो यह होमवग में रहेगा बिल्कुल सेम पार्ट है कुछ भी इसमें एक्स्ट्रा है नि यह मैं कराऊँगा आरपी रस्तोगी यह भी ट्राइ करिएगा होमवग में इंडिफरेंस पॉइंट आगे स्टार्ट होगा जो कि मैं करूँगा सिर्फ दो कोश्चन दिये गए आपको होमवग के लिए एक 7.6 एक यह आपका एक यह और एक में और कोश्चन दे देता हूँ इसकी मैंने करा कोश्चन भी लिख लेजिए ऑफ्र्स कोर्शन भी लिख लीजियो उप्राइब में एक दो जीरो अच्छा इबी आइटी फाइंड करना अगर एपिस दे रखा हो तो एक पर ट्राई करेगा नहीं तो मैं अगली क्लास में तो यह करा दूँगा अब जिसके डाउट है वो देख लेते हैं संडे आपका टेस्ट होगा कॉस्ट ऑफ कैपिटल का यह जो चुडेंट नहीं भी ओव देख सकते हैं आपके फोल्डर में पढ़ा ओए पूरा का पूरा का चेप्तर और कॉस्ट ऑफ क्यापिटल का हम ठेस्ट लेंगे संडे सिर्फ एक चेप्तर कॉस्ट ऑफ क्यापिटल संडे नी सौरी मंडे मंडे टेस्ट होगा कॉस्ट अफ क्यापिटल का टेस्ट लेगे संडे क्लास लेगे जारा बजे के अस-पस क्लास रखेंगे संडे कल नहीं अभी अब MWF रखेंगे क्लास 7.4 एक गंटे का आदे गंटे का टेस्ट रखेंगे दो कोश्चन 7.4 में इंट्रस्ट यह रहा आपका पचास अजार पर निकाल लो गया 10% ओके हाँ माइक तो उपन करना ही भूल गया हाँ जी यस बताईए आरिये वोईस आपको हाँ जी आरिये आरिये बताईए जब आपको लाइबलिटी का साइट नहीं दे रखा तो आप टोटल एसेट्स को ही इंवेस्मेंट मानके बस इसी पर परसंटेज निकाल लेते हैं क्योंकि मार्केटिंग की कल आ जाएगी फर्स क्लास अपलोड हो जाएगी साम को चार बजे अब यस हर्स बताईए अब ही कमेंट पढ़ो सिधार्थ ओके होंबग दिखा दे यह होंबग की चल रहा है हां होंबग की है पताईए हर्स वोइस नहीं आ रही यस मानने अता एक सेकिंड रुकिए का एक सेकिंड रुकिए मैं दूर क्लोज करता हां जी मानने तब हो लिए हां बिल्कुल आ रही है बिल्कुल सभी बच्चों के लिए मंडे इस लिए रखा है कि अगर आपने कॉस्ट आफ कैपिल नहीं किया तो छोटा सा चप्टर कर सकते हो अनलाइन यहोगा जैसे स्क्रीन आपको स्क्रीन पर दिखेगा पर्टिकुलर टाइम दिया जाएगा टाइम के बाद वो टेस्ट हट जाएगा पर टेस्ट आपको करके वाटसप नंबर दिया जाएगा उस पर भेजना है चेक करके फिर मिलेगा अब यह निशू बताई बताईए निशू बोइस आ रही है आपको वेरी वेरी गुड़ी इवनिंग सेवन पॉइंट टू यह रहा है कौन से पार्ट का इंटरस्ट नहीं आया वी और सी का इंटरस्ट आप यह देखो बी का इंटरस्ट दो लाग है सबसे पहले हमें फंड कितनी चाहिए पच्चिस लाग रुपे फंड की जुज़रत है वो कितने तीन लाग रुपे चाहिए और बी फंड प्लैन नंबर बी पे आना बी के अंदर देखो दो लाग रुपे का डिविंचर है अब दो लाग रुपे पे 10% का बियाज होगा तो दीन सजार हो जाएगा और सी में पूरा का पूरा बोरोइंग यहां दस परसंट तो सी वाले का देखो गे तो पूरा किस पे निकालेंगे अगे सर्थ क्यूंकि सी पूरा का पूरा बोरेंग बोरिंग कितना ले लिए हमने तीन लाग तीन लाग के ओपर दस परसेंट निकालोगे तीस अजार आ जाएगा तो सर हमारा टॉपिक और चैप्टर है इबी आईटी बेसिकली जो चैप्टर है वो इबी आईटी है एड़ एपिस एनलेसिस के नाम से लेकिन हम इबी आईटी की बात करेंगे अभी तक हमें जो समझ में आ रहा था ना कह रहा था भाईया ओप्शन नंबर वन लो ओप्शन नंबर टू लो पहले ओप्शन में एक काम करते हैं सरफ एक्विटी शेयर कैपटल रख देते हैं माल लेते हैं पांच लाग का दूसरे ओप्शन में ऐसा करते हैं के एक्विटी शेयर कैपटल रख देते हैं हम दो लाग का और डिबेंचर रख देते हैं कितने रुपए का तीन लाग का और आपको एक इविटी दे दिया जाता था और उस इविटी के हिसाब से इन दोनों में से विच प्लान आपका कौन सा प्लान बैस्ट है वो बताना होता था यही तो सीख रहे थे अभी तक हम अगर आप रिमाइन्ड करो तो हमें दो तीन ओप्षण उस ओप्षण में से हम सब कह क्या करते थे कैल्कुलेशन करके एपश निकालते थे एप्ज較 मैंने सवाल मे इपिस आप को दे दिया मैंने इपि अपिस सवाल को सॉल्व करो आपके लिए option 1 best है या option 2 तो आप क्या करते थे यहां पे आप यहां पे simply दो plan बनाते थे यहां पे मैं अभी पुरानी class याद दिला रहा हूं आपको आप क्या लिखते थे सर EBIT और EBIT के हिसाब से 2,00,000 इधर भी 2,00,000 इधर भी minus interest पहले वाले में इंटरस्ट होगा नहीं क्योंकि share है दूसरे वाले में 10% बता दिया अगर तो 30,000 होगे हमारा minus करोगे 2,00,000 और यह आ जाता 1,70 अगर tax है तो ठीक है नहीं तो EBIT और मान लो tax अगर 50% है तो यहां पे आ जाता 1,00,000 और यहां पे आ जाता आपका सत्तर है ना तो 35,50,85 और यह बचता 1,00,000 और यह बचता 85 और इसको number of share से divide करते थे सपोस करो 100 रुपे का share है तो divide कर दो किस से 5000 से और इधर कितने हो जाएंगे आपके 2000 से तो यहां पे EPS निकल के क्या आ जाता हमारा 20 रुपे और यहां पे 85,000 को divide करते 2000 से तो यह आगे हमारा bear list .5 तो एक पर दुबारा देख लेते हैं कहीं मैंने जल्द बाजी गलत तो नहीं कर दिया ठीक है यह आता अब मैं आपसे पूछता हूं बताओ कि कौन सा plan best है लाइब में भी बच्चे जवाब देदें कि कौन सा plan जो है आपका best है प्लैन नमबर वन या तू तू बैस्ट है क्यों सर टू क्यों बैस्ट है तो बड़ी सिंपल सी बात है कि सर यहां पे EPS इसका ज्यादा है यानि सारा खेल किसका चल रहा है इपिएस का जिसका हायर इपिएस वो बिजनस वो प्लैन हमारे लिए पर्पोजल बेस्ट होगा सब इने जवाब दे दिया तू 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 अब एक्जामनर क्या बोलेगा बहिए बोलेगा कि आपना वो प्रॉफिट निकालके बताओ अब आपसे यह पूछा जाएगा वह प्रॉफिट निकालके बताओ जहां पर चाहे आप यह प्लैन ले लो चाहे यह प्लैन ले लो दोनों पर EPS सीकाल और जैसे ब्रेक इवन पॉइंडिफ्रेंट बताओ जैसे अगर मैं ग्राफिकल फॉर्म में बात करूं तो एक ऐसा इंडिफ्रेंस पॉइंड बताओ इ EBIT और हमारा EPS दोनों एक दूसरे को काटता हूं मान लेते हैं EPS पांच रुपए यहां गया EBIT मान लेते हैं 5000 यहां गया यहां पर EPS और EBIT कोई भी आपका प्लैन हो लेकिन EPS आपका सेम आना चाहिए ऐसा प्लैन बता हूं तो मैं सीधा भुक का ही कोश्चन ले लेता हूं क्योंकि फिर मैं अपने एक EBIT निकलता है और आपका परपोजल प्लैन वन हो टू हो कोई भी हो EPS एकोली आएगा हम वेरिफाइ करके भी चक करें समझ में क्या सीख रहे हैं तो हम सीख रहे हैं इंडिफरेंस पॉइंट और यह हमें निकालना पड़ेगा यानि अब हमारा आंसर क्या रहेगा EBIT फा लोगे जवाब दोगे किसी में चले जाओ कोई फरक ही नहीं पढ़ना आप बोलते हो कंपनी प्लैन नंबर टू अच्छा है कैसे अच्छा बाई पीएस तो नहीं है उतना और कंपनी नंबर बन तो आपको कोई डिसिजन लेने में दिक्कत इने बाई यह कर ले यह कर ले ब रखिएगा और आपके एक्जाम में जो हम आज करने वाले कुश्चन मान के चलिए ज्यादा से ज्यादा प्रॉबैबिलिटी अगर मैं बात करूं तो 90 परसेंट प्रॉबैबिलिटी है कि आपके एक्जाम में अगर इस चैप्टर से कुछ पूछा जाएगा तो इंडिफर काम है considering alternative proposal finance उसको कितने प्लैन के हिसाब से कितने रुपे चाहिए चालिस लाग और दो प्लैन है बोलता है एक काम करते है ना 15% लोन ले लेते हम दो लाग का और 2000 इकुटी इसू कर देते हैं 100 रुपे का तो टोटल देखो चार लाग है 40 मैंने बोल दिया साथ 4 लाग है तो BOOTее बताये जा रहे यारे आपको और वाट गोला बताये जा रहा है और है 15% क्या बताया जा रहाए हैशर 15% लोन बताया जा-ए जा रहा है इस वह भी कितने का है 2 लाग और दूसरा पर पोजाल क्या कहता है कहता है तुम कुझ मत करो सर्फ 4 440 का निकुक्विट कर दो दू में कहता है given tax rate 30% ठीक है sir assume EBIT 70,000 assume करना है कि आपका EBIT कितने 70,000 and 80,000 एक आपका EBIT 70,000 हो तो जबाब दो एक बार EBIT 80,000 हो तो जबाब दो और which alternative is better, कौन सा alternative better है पहले तो यहां तक समझ लो यानि अभी से करना है और एक आप बताओ जहां पर इंडिफरेंस वाला हम अभी करेंगे पहले जो बेसिक बेसिक वाला कर लेते हैं या मैं चलो कर लेते हैं वो तो एक बार में हो जाएगा तो पहले मैं सिंपल कोश्चन कर लेता हूं सतर और करद स्य वाला है इन डिफरेंस वाले के लिए तो मुझे पूरा प्रेज चाहिए करीकर ओद और में विच शुक् Bin में अपनी के साथ साथ और निए विपलाने कोका से कि एक अभाधार का दोत्य हो profit ले लो 70,000 तो यहाँ पे plan 1 है 2 दोनों compare करोगे और यहाँ पे profit कितना ले लो आप 80,000 यहाँ पे भी 1 और 2 को comparison करोगे तो होगे चार question में क्या कहता है assume EVIT 70,000 और 80,000 यह नहीं बोला कि 70,000 इसके लिए 80,000 तब तो कोई मतलब comparison होई नहीं सकता तो बोला ऐसा profit है तो बताओ तो simple सी बात है अब ले ले लेते हैं EVIT sir EVIT पहले वाले case में कितना ले लिया और यहाँ भी और यहाँ पे और यहाँ पे अभी indifference point के बारे में कुछ नहीं बात कर रहे हैं जो पिछली class था उसी class को हम आगे लेके चल रहे हैं continue नहीं हो ठीक है चलिए आगे चलते हैं सर माइनस कर क्या करते हैं हम इंट्रस्ट अब पहले plan के इसाब से भई यह 15% दो लाग का लोन है तो इंट्रस्ट कितना बनेगा और दूसरे में है यही नहीं तो नहीं बनेगा तो यहां भी क्या बनेगा 30,000 और इसमें है यही नहीं तो नहीं बनेगा मैं इसलिए थोड़ा सा आपको लग सकता है यह बन जाएगा हमारे कितने 40 और यह कितना रहेगा 70 यह कितने हो जाएंगे 25 यह कितने हो जाएंगे 80 अब माइनस क्या कर दो सर्टेक्स सर्टेक्स रेट कितना है 30 परसेंट है तो 12,000 और 21,000 15,000 और 24,000 फटाफट माइनस करके आप निकाल दो E80 सर E80 क्या आएगा 12 माइनस कर दोगे तो कितने हो जाएंगे 28 21 माइनस कर दोगे तो कितने आ जाएंगे 56 अब डिवाइड किस से कर दो सर्ट नंबर आफ प्लैन तो बेस्ट हुई है जिसका EPS सबसे हाइस है पहले वाले केस में एक्यूटी 2,00,000 है और इच कितने का है 100 रुपे का तो इतन में कितने हो गए 2000 और दूसरे वाले में इसमें 2000 इसमें 4000 निकाल दो EPS पटाफट से EPS देखते हैं किसी का आंसर आया EPS का नहीं आया सर EBIT और EPS की फुल फॉर्म क्या है साइद आंसर मिल गया EBIT और इंटरस और टेक्स EPS ओके जिनकी फर्स क्लास है ना सिंपल सा है उनको पहले की क्लास थोड़ी देखनी पड़ेगी क्यूंकि हम सेकेंड क्लास चल रही है इसकी तो समझ में ना है शाहिए बच्छों ने बता दिया 14 12 पहले का क्या है 14 12 पॉइंट 25 और 25 पॉइंट एक जो लिखा हुए मैं लिखते जा रहा हूं आप भी वेरिफाई करते जाईए बताईए इसका कितना है 14 यह 17 पॉइंट पांच और यह साइद मैंने गलत देख लिया हाँ बिल्कुल सही 17 पॉइंट 25 को मैंने उसको आगे देख लिया ठीक है पहला question done हो गया इंडिफरेंस पॉइंट अभी तक के question में जितना भी कर रहा है तो आप में से किसी बच्चे को नए बच्चे की बात नहीं कर रहा है नए बच्चे को तो डाउट होगा ही होगा जो first class ले चुके है अभी तक में कोई डाउट है तो बताईए ये class के अंदर हमने कुछ भी extra part नहीं किया ये पिछली class का ही पार्ट है पुरा किसी को कोई डाउट है अभी तक में फिर इंडिफरेंस पॉइंट पे चले हम मांसी no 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 सभी बच्चों कहना है सर अभी तक कोई डाउट नहीं है आगले पॉइंट पे चलें अब आते हैं इंडिफरेंस पॉइंट पे ठीक है सर इंडिफरेंस पॉइंट पे आ जाते हैं सर इंडिफरेंस पॉइंट क्या कह रहा है कि जहां पे आपका EPS क्या आ जाए इकूल आ जाए तो हमें दो equation को एक साथ रखना पड़ेगा क्या रखना पड़ेगा अब दो चीजे हो सकती है अगर आपका only equity होगा या फिर क्या हो सकता है equity and debt प्रफरेंस शेयर कहलो कुछ भी कहलो equity and debt तो दो चीजे हैं अब बताओ सिंपल सी बात मुझे बताओ कि जब equity होता है only तो आप EPS कैसे निकालते हो तो ऐसे situation में ध्यान से देखे यार सिर्फ equity था ना तो EPS क्या निकाला सत्तर में से मैंने सिंपल सा सिर्फ tax का ही minus किया यह दर है इधर सिर्फ equity ठीक है सत्तर में से सिर्फ क्या minus किया tax और फिर number of shares से divide कर दिया यही तो क्या है ध्यान से देखो इसी formula को यहां रख देते हैं यानि आपने बोला सर आपने क्या किया है EBIT एक डबल आई आई आ गया है EBIT और आपने करा one minus में टैक्स और इसको divide कर दिया number of shares और number of shares को मैं n से denote कर दो सिंपल समझाने के लिए n मतलब new number of shares या number of shares किया ठीक है और सर जब आपका debt था तो क्या formula बना सर debt के case में आपने क्या किया पहले interest माइनस किया फिर tax माइनस किया और फिर divide किया इसका मतलब कुछ ऐसा करा है हमने EBIT minus interest और one minus में T ये कुछ किया है और इसके divide by क्या कर दिया है आपने जो पहले करा है न वो एक table के format में किया है और यहां पर मैं क्या कर रहा हूं एक formula के format में कर रहा हूं है वही और सल अगर पीडी आजाए preference dividend आजाए तो क्या करोगे यानि तीनों चीज़ा आ सकती है न एकुटी प्लस डिवेंचर प्लस में preference यह तीनों आजाए तो क्या formula बनेगा फिर EBIT फिर minus interest करोगे पहले याद करो और फिर इसमें से one minus T करोगे और फिर minus क्या करोगे preference dividend अब बचेगा end यह देखो तीनों formula रिखती है मैंने यह तीनों formula अगर आपको मैं बात कहूं न तो यह नए नई नहीं है आपके यह तीनों बाते जो हैं पहले लिखा हुआ हमने करा हुआ है लेकिन हमने जो करा था ना वो हमने एक statement के format में किया था उस statement को यहां कर दिया, अगर आपको मैं याद दिलाओं, तो क्या था सबसे पहले EBIT, उसमें minus क्या करते हो, interest, आपका क्या था, EBT, फिर minus क्या करते थे, tax, फिर क्या था, EAT, फिर minus क्या करते थे, PD, और फिर जो minus करके आता था, वो equity share से divide हो जाता था, आप देखो, पहले वाला, मैंने simple, अगर interest ही नहीं, भाई, तो मैं I minus क्यूं करूं यहां पर, क्योंकि मैंने क्या बोला, only, तो interest होगा ही नहीं, तो I minus ही नहीं होगा, और यहां क्या बोला, equity और debt, तो इसलिए पहले I minus कर दिया, फिर tax minus किया, और मैंने बोला तीनों है, तो पहले interest minus किया debt, उसके बाद जो profit बचा है, यह जो point बता रहा है ने, यहां से यहां तक, आप देखो, यहां से यहां तक, तो that is EAT, earning, EBIT, minus interest, फिर minus tax, तो EAT बचा, अब इसके बाद क्या minus करते है, PD, तो last में मैंने PD minus करती है, समझ मैं आई बात आपको, तो यह formula आपके लिए new नहीं है, बस मुझे समझाना था, कि हम करते आए हैं, चलिए सर्थ, फिर indifference point क्या होगा, आपके पास जो दो option होगा, इन दोनों option को equal में रख दीजिए, क्योंकि दोनों का मतलब एक ही है, आपको हर एक बात पता होगा, interest पता होगा, text पता होगा, number पता होगा, बस EBIT नहीं पता होगा, तो यारी indifference point निकालोगे, तो 3 का नहीं निकाल सकते एक साथ, आप जब भी निकालोगे, तो किसका निकालोगे, 2 का ही निकाल सकते हो, किसी का, जैसे अगर मैं यहां पर बोलू, इन दोनों के बीच में निकाल सकते हो, या फिर इसके और इसके बीच में निकाल सकते हो, तो indifference point हमेशा दो situation के बीच में EVIT निकाला जाएगा हमारे वाले सवाल में उसी को मैं करता हूँ continue में हमारे पास option number 1 था और option number 1 में debenture था हमारा debenture नहीं था debt था ना कितना debt था हमारा 2,00,00 का पिछला question मुझे तो याद है आप भी देख लो एक पर और हमारा equity कितने थे वो भी 2,00,00 थे और number की बात करें यहाँ पर कितने थे 2,000 number option 2 आ गए थे option number 2 में क्या था only equity था और equity कितने थे 4,00,00, number की बात करें थो 4,000, और tax rate क्या था दोनों question के लिए same ही था that is 30% यह पिछला question है जो कि पीछे वाले page पर given था उसको मैंने note कर दिया बस यह देख लो आपके सामने question है ठीक है ना अब इसका indifference point निकालना है तो हमें profit नहीं ले ले ना profit तो हमें निकालना है यह ना EBIT पिछले वाले में EBIT भी दे रखा तो consider नहीं करेंगे अब बहुत सिंपल सी बात हम यहां पर consider कर लेते हैं क्या करेंगे सर consider अब आ जाएगा हमारा formula रख लेते हैं पहले formula लिख लेता हूँ EBIT IT minus में क्या करना है इसमें इसमें पहले वाले format में पहले loan वाला option है न तो minus interest कर देते हैं कोई भी कहीं रखो फरक नहीं पड़ता और one minus में T कर देते हैं और divide by क्या कर देते हैं और इसके equivalent में क्या रख देते हैं क्योंकि हमें दोनों लेवल में ऐसा profit निकालना है common करके जो कि दोनों में एन से divide करने के बाद EPS सेम है यहां पर देखा जाए तो क्या होता है हमारा सर यहां पर आ जाएगा EBIT माइनस में माइनस तो interest है नहीं तो सीधा क्या कर दें one minus divided by n क्या सर ऐसा भी हो सकता है कि दो plan हो और दोनों में loan हो हो सकता है लेकिन फिर हम वहाँ पर भी क्या करेंगा one minus interest के बाद one minus T करेंगे अब पहले वाले point में EBIT को EBIT रहने देते हैं माइनस इंटरस्ट आपको पता है दो लाग के उपर कितने परसेंट था I think 10 परसेंट नहीं यहां कहां से आएगा 15 परसेंट है तो 30 अजार one minus tax करेंगे तो 30 परसेंट है तो यह 0.7 हो जाएगा चलो मैं पहला तो करीद हूँ one minus में 0.3 इसको divide किस से करेंगे एन पहले case के अंदर n कितना बन रहा था हमारा 2000 अब इधर आ जाते हैं सर EBIT कितना है EBIT तो पता ही नहीं है one minus tax one minus 0.3 और divided by n इस वाले case में 4000 बन रहे थे अब इस equation को solve करना है तो हमारे पास missing क्या है only EBIT तो इस equation को solve करके देखते हैं क्या result आता है तो सबसे पहले हम इसको जब multiply करेंगे तो 0.7 आ जाएगा ये और इसको करेंगे तो क्या आ जाएगा हमारा मैं डारेक्ट कर रहा हूं थोड़ा सा space कम होनी के विए से 0.7 EBIT हो जाएगा और माइनस में ये 21 देखो मैंने इस डारेक्ट करा इसको पहले ही मैंने यहीं पर मन में ही count कर लिया के भाई यह 7.7 आएगा 0.7 इंटू 30,000 21,000 0.7 इंटू EBIT तो 0.7 EBIT इसके बाद क्या है हमारा सर इसको करेंगे 0.7 EBIT divided by अब multiply करो cross तो भाई इसको इससे multiply करेंगे तो 0.7 इंटू 4 कितने हो जाएगा 28,000 28,000 या इसको ऐसे भी कर सकते हैं देखो इसे stage पे मैं चलो पूरा कर रहा हूं नहीं तो 0 से 0 काट सकते हैं हम चाहे तो और जिनको mathematics जिनके पास नहीं था अब तो पढ़ी रहेंगे बच्चे मैं direct पूरा पूरा कर रहा हूं बाकि आप इससे short में निकालना चाहते हो निकाल लेना अठाइस सो अब इससे multiply करेंगे एक्किस अजार और चार अजार पता हो कितने आ रहे हैं अरे वो तो मुझे भी पता है यही तो मैंने बोला बहुत बच्चों को तो पता ही नहीं है तो मैं इसके लिए पूरा पूरा कर रहा हूं बिल्कुल एक दम सिंपल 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 स्टेप तो दो चार छे जीरो मैं बिल्कुल स्टेप जिसको काटना है यह काट लेना हूँ सास से इंटू करोगे दो हजार से तो चौदा करेक्ट चलिए अब इस स्टेप को सॉल्व करते हैं तो चौदा सो इधर अठाइसो में से माइनस हो जाएगा तो कितने बचेंगे चौदा सो इभी आईटी और यह इधर जाके प्लस हो जाएगा देट इस एट फोट पांच छे जिरो अब इभी आईटी निकल के आएगा कुछ आठ चार एक दो तीन च्छार पांच छे जिरो डिवाइड़ बाइट बाइट लो जी साथ हजार तो सर साथ हजार वो प्रॉफिट है जहां पे ना आपका ना मेरा कोई भी ऑप्शन चूज कर लो वही रहेगा एक बार वैरिफाई भी कर लेते आंसर को हैं यहां तक समझ्माएं साथ हजार प्रॉफिट पर वैरिफाई कर लें इसको इस खोड़ा सा कर लेते ह। चाहिए यहां व boys है अटरे आपको इजर्हेंगा कॉड़ violation में बोला निया वेरिफाई करने को बस जो मैंने वर्डिक निए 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 बोला है वह वर्डिक मैच होना चाहिए बस यह कहानी है यहां पर कि अज़िए क्या लोगे बताओ 60,000 लेंगे अब हम माइनस इंट्रस्ट कर दें तो इंट्रस्ट कौन से केस में कितना है पहले केस में और दूसरे केस में 0, तो बचे माइनस क्या कर देंगे सर टेक्स तो टेक्स कितने 30% तो 9000 और 30% 18 माइनस करोगे तो बचेगा कितना 21000 और माइनस करोगे तो कितना बचेगा 42000 अब number of share यह आ गया EAT मैं कुछ word नहीं लिख रहा था मैं लिख लो EAT में से क्या करो number of shares लिख लो पहले case में कितना है पर इसमें अब बताओ EPS क्या है 2000 से डिवाइड करोगे तो कितना हैगा 19000 आ गया दोनों चेक्कर और सेम आ रहा है ठीक है तो क्या हम सीख रहे थे इस टॉपिक में बेसिकली कि भाया इन डिफरेंस पॉइंट का मतलब वो लेवल प्रॉफिट है जिसके ओपर ना तो प्रॉफिट मतलब के यहाँ पे EPS दोनों में सेम होगा और एक्जामनर यही पूछेगा आपको कोई प्रॉफ नहीं करना यहाँ पे यह मैंने प्रॉफ करके दिखा दिया आपने बिल्कुल भी प्रॉफ नहीं करना आपने तो यह बताना है EBIT यह होना चाहिए क्लियर है यहां तक आगे चले एक और कोश्चन देखें EBIT का तो मेरा मानना है कहीं ना कहीं तो जो EPS से आसान इंडिफरेंस पॉइंट है क्योंकि इंडिफरेंस पॉइंट में तो बस डेटा रखना है फॉर्मूला लगा के आंसर निकालना है और EPS वाले में तो आपको पूरा टेबल बनाना है दोनों बहुत ही आसान लेकिन तो यह ज़्यादा एज़ी है अगर only equity और preference issue होगा तो क्या होगा सिंपल सी बात है equity में 1-t कर देंगे यही इसी के minus में बस preference share कर देंगे आ जाएगा तो कर लेंगे बस PD कर देंगे minus में चलिए एक वार सवाल है find out indifference point of EBIT सर option चेक कर लेते हैं क्या क्या है कहता है project requirement outlay outlay का मतलब fund कितने पैसे चाहिए outlay का मतलब होता है fund कितने पैसे चाहिए सर 300 लाग चाहिए raise issue equity 100 रुपे पहला option बोलता है बहिया मैं 300 लाग और 100 रुपे का equity मतलब 3 लाग रुपे का या तो 3 लाग रुपे नहीं 3 लाग नंबर का equity हो जाएगा पहले option में दूसरे में कहता है दूसरे में कहता है equity तो रखेंगे हम 200 का और बाकी debt लेंगे 100 का balance तो 200 लाग यह equity है 100 रुपे का एक है तो 2 लाग का equity नंबर है यह 2 लाग ठीक है ना और इसी के साथ B part आ जाएगा कितने percent loan 15 percent loan और यह कितने का जाएगा 100 लाग का जाएगा समझ रहे हो चलिए इंडिफरेंस point क्या कहता है पहला वाला point equity है तो EBIT formula लिखके आना है अपने exam में चलिए सर solve करते हैं EBIT नहीं पता EBIT रहने दो अब मैं जो भी extra amount होगा वो मैं काट दूँ आई 1 minus T 1 minus T text question में 30 percent last में दे रहा है तो minus 0.3 divided by N पहले case में N कितना है 3 लाग मैंने पूरे number लिखें कितना है 3 लाग चलिए आ जाएए EBIT कितना है सर कुछ नहीं पता minus interest दूसरे case में interest 200 लाग पे अगर आप sorry 100 लाग पे अगर आप 15 percent निकालोगे तो 15 लाग आएगा न तो 15 लाग 1 minus T 1 minus 0.3 और यहाँ पे number कितने है समझ रहे हैं अब 0 से काट देते है 50 50 cancel यहीं बोल रहे थे शायद पहले भी अब multiply में थोड़ा easy हो जाएगा तो यह क्या जाएगा 2 EBIT minus में एक मिनट पहले हम multiply करते हैं फिर into करेंगा ठीक है यह आजाएगा 0.7 EBIT divided by 3 यह आजाएगा आपका 0.7 EBIT minus अगर साथ से multiply करोगे तो 10,50,000 हो जाएगा यह divided by 2 multiply करो तो 1.4 EBIT is equal to इससे multiply करो तो 2.1 EBIT minus इंट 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 से करो तो 30,31,50,000 solve कर दो 2.1.4 से minus में क्या जाएगा minus में 0.7 EBIT minus में is equal to 31,50,000 sir minus इदर भी है minus से minus cancel हो गया EBIT निकाल लो 31,50,000 31,50,000 divided by 0.7 कितने आगे 45,00,000 तो sir यह वो profit है वो EBIT है जहां पे हमारा कोई भी plan चूज करो EPS सेम आएगा 45,00,000 बहुत बच्चों गया लास कोश्चन में इंटरस कैसे आया अभी बता देंगे भाई साब लास कोश्चन में पूछ रहे थे इंटरस कैसे है बता देंगे यह देखो last question में न ये था न 15% interest इसके उपर तो ये मैंने बता दिया बस देख लो आजाते हैं इसी पर N value बता दो N value कैसे आया आपको पता था 300 लाख रुपए है ये ये रुपीज में है 300 लाख रुपए का सिंबल है और 100 रुपए का एक शियर है तो अगर 300 लाख यानि 3 करोड को 100 से डिवाइड करोगे तो 3 लाख नमबर निकल के आएगा कैसे आये सर 300 divided by 100 तो 3 लाख नमबर आया ऐसे ही यहाँ पर कर दिया 2 लाख में 1-T क्यों किया किसके अंदर 1-T किया हर जगा 1-T क्योंकि profit हमेरे पास जो आएगा वो after tax वाला ही तो equity shareholder में बटेगा क्योंकि बिना tax काटे अगर मैं shareholder को dividend बाट दूँआ तो फिर तो गलत है government कहता है आपका net profit बाट ना है shareholder में मेरे tax देने के बाद ना कि मेरे tax मत दो और shareholder में बाट दो ऐसे possible नहीं तो इसलिए पहले हम tax माइनस कर देते हैं और one माइनस t का मतलब है भहिया tax माइनस करने के बाद जो बचा balance उसे बोला जाता है last question में interest मैंने बताया भी आपको देखिए last question के अंदर interest कैसे आया है यहाँ पे देख लीजिए यही last question है loan कितना था आपका 15% दो लाक रुपए का तो दो लाक पे 15% that is 30,000 रुपीज तो देखिए यहाँ भी 30-30 लिया है और इस वाले point के अंदर भी हमने 30 लिया था यह देखिए plan के अंदर यहाँ तक किसी में doubt है तो फिर अगले question पे चले चले आगे मैं कुछ एक question समझाओंगा जैसे जो मुझे लगे है कि यह तो हो ही जाएगा इसमें तो बस formula put करने और तो कुछ है नहीं तो वो question मैं पूरा summary बना दूँगा वो आपका homework में रहेगा और जो question लगेगा नहीं भाई नहीं हो सकता हो मैं करूँगा फिर भी नहीं होगा तो फिर उससे अगले class के अंदर हम देखेंगे जैसे कि यह question है 7.9 देख लेते हैं following आपको given है आपको existing capital structure 10 lakh equity share 10 lakh रुपए ने लिखा 10 lakh equity share 10 रुपी सीच तो हमारे पास equity share capital यह old वाले हैं कितने है सर दस लाग ठीक है additional कितने चाहिए सो लाक रुपए और चाहिए financing expansion दा टू alternative बोलता है पहली बार में एक काम करते हैं 10 lakh equity issue कर देते हैं plan number one में क्या कर रहा है हम एक काम करते हैं 10 lakh equity issue कर देते हैं क्योंकि 10 lakh equity होगा 10 रुपए का एक होगा तो 100 lakh बनी जाने 100 lakh यानि एक करोड रुपए चाहिए दूसरे plan में क्या कहता है भाई आप 100 lakh रुपए के debenture issue कर देते हैं यानि 100 lakh रुपए का अगर आप debenture issue करते हो एक करोड का वो भी कितने परसेंट वाला debenture issue करने जा रहे हो आप 14 परसेंट अब मुद्दे की बात है पहले वाले plan में equity share कितने होंगे एक 10 lakh ये वाले और 10 पुराने वाले भी जोडने पड़ेंगा total n होता है वहाँ पर यानि सर सवाल का formula क्या है one minus में t जहां पर नहीं होता n is equal to minus interest one minus में t divided by n sir n का मतलब क्या है ये n n n n होता है हमारा number of shares और old plus में new अभी तक question में new दिखाता तो new एक ही लिया अब old plus में new लेना है आपने तो पहले evit तो नहीं पता तो evit evit रख देते हैं one minus में t पता है sir कितने percent 0.5 n कितना होगा sir पहले वाले option में n तो पहले पुराने वाला 10 लाख और नए वाला 10 लाख तो n होने वाला है evit sir अभी पूछूँआ जिस किसी का doubt होगा तो और interest minus कर देते हैं तो भाई अब दूसरे वाले plan के लिए चल रहा है तो दूसरे वाले plan में debt है तो इसका मतलब interest आ जाएगा चौदा लाख रुपय का और उसमें 1-0.5 हो जाना है और यहां पर n क्या होगा क्योंकि नए तो शेयर रहा है नहीं पुराने वाले रहेंगे that is 10 लाख पहले equation देख लीजिए आप जिसको भी equation में doubt है आप पूछ सकते हैं पहले equation देख लीजिए किसी को doubt हो तो n का मतलब समझा नए वाला शेयर पुराने वाला और यह जो बाते बता रहा है आपको आपको यह जो बाते बता रहा है पहले structure यह कौन सा है यह old वाला मैंने old लिख दिया नो और नए वाले fund यह है हमारे पहले में बोलता है सबका equity शेयर करते और fund requirement की बात करें तो देखो यहाँ पे कह रखा है इसने हमें इतना fund चाहिए यानि नए पैसे और चाहिए पुराने तो थे ही हमारे पास एक क्रोड नए और चाहिए equation clear है चलिए sir equation clear है तो फिर तो देखो सबसे आसान तरीका है ना cross multiply करने से पहले 0.5 divided by 2 यहाँ पे cross multiplication करने से पहले 0.5 minus में 7 लाक हो जाएगा यह divided by 1 multiply करिए तो 0.5 EBIT is equal to 1 EBIT यानि स्रिफ EBIT रहेगा क्योंकि जिसके आगे कुछ नहीं है वो 1 ही रहेगा minus 7 लाक minus करोगे तो 0.5 EBIT is equal to 7 लाक यह भी minus यह भी minus minus से minus कैंसल कर दोगे तो EBIT क्या आ गया 7 लाक divided by 0.5 कितने आगे है 14 लाक देखो 14 लाक आ रहे है कुछ और आ रहे है डिवाइट करके हैं ठीक है बिल्कुल एन स्रिफ नंबर ओफ इक्विटी है पुराने नई सब को मिला के मैंने बता है 14 लाक बिल्कुल बाई एक बच्चे ने अपना नाम ही एक्सक्यूज में लिखा हूँ है अपना नाम चेंज गर लो हाँ तो कहीं माइनस प्लस में गड़ बड़ है हाँ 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 कह रहें सात लाक हिंटू में दो अच्छा यह करना भूल गए सात लाक को इससे मल्टिप्लाई कर दिया इससे नहीं करा ना यह दो से मल्टिप्लाई होगा यह 14 लाक रहे गया ठीक है ओके तो आंसर थोड़ा बदल गया यह लेज़े ठीक है दो से मल्टिप्लाई करना रहे गया था कहां पर फिर याद दिला देता हूं मैंने इस दो को पॉइंट फाइब या इविए टी भी नहीं लिखा इस दो से इसको मल्टिप्लाई करो इससे मल्टिप्लाई करो तो यह तो एक आ गया और यह 14 लाक आ गया ऐसे हो गया थे चलिए यह कोश्चन न मैं होमवक में दे रहा हूं ठीक है यह कोश्चन किसमें दे रहा हूं मैं जिसका नहीं हो माल लेतने टफ है आपको इसका सॉल्यूशन वीडियो में अफ्लोड या क्लास में कर लेंगे ठीक है ओमवक में दे रहा हूं चलिए सर अब यहां पर क्या कहता है कैल्कुलेट EPS सॉलिड लिमेटेड का और साउंड लिमेटेड का दो कमपनी हैं अब दो कमपनी के ना दोनों अलग-अलग कुश्चन होंगे ऐसा नहीं कि एक ही VIT दोनों के लिए होगा ऐसा नहीं कि एक ही APS दोनों के लिए होगा ठीक है अलग-अलग बाते होगे क्याता है हमारा जो कहता है 20 सबस्क्राइब केवसेंट return on assets, जो भी assets होगा, उस पर 20% होगा, और B वाले का, यानि ये A और B, return आपका ये होगा, assets the following data, total assets given है, जिसमें आपको equity share भी given है, equity share कितने हैं, यहाँ पर आपका ये अलग और ये अलग, और यहाँ पर debt भी अलग-अलग है, compute the financial leverage of the firm assuming tax rate 50%, financial leverage बताना है, तो यह कहीं ना कहीं leverage वाले chapter से connected है, तो leverage वाले chapter से connected होनी के वाईसे, financial leverage का formula क्या होता है, सार दो ही चीज़े होता है, financial leverage में, financial leverage होता है EBIT, divided by, EAT कर लो या EBT होता है, क्योंकि वहाँ tax का कोई role ही नहीं होता, वहाँ tax का कोई role नहीं होता ठीक है EBT होता है आप सर EBIT निकालने के लिए यही तो है profit before interest and tax तो एक है आपका solid limited यानि S limited का EBIT कैसे आएगा सर question में कहता है assets का कितने percent 20% तो assets कितने का है सर एक करोन का into 20% इसका मतलब 20 लाक रुपे और S के बाद कौन सा limited है दूसरा भी SO limited कर देते है इसका EBIT क्या है इसका 10% है that is 10 lakh रुपीज अब दो company का पता चल गए आपको EBIT आपको पता चल गए दोनों का निकाल सकते हो अब क्या चाहिए EBT यानि interest minus करने होगा तो पहले वाले case में तो interest हाई नहीं और दूसरे वाले case में आपका 50 लाक रुपे का है 12% तो 6 लाक रुपे का आपका interest होगा तो plan जो solid है अब ध्यान दीजिए interest बता दू solid का solid का interest होगा पहले का रुपे का पहले होगा निल और दूसरे कोई है sound का interest क्या होगा साउड का interest क्या होगा पचास लाक तो अब 12% चेलाक थीक है solid वाले का अगर मैं EBIT लिखो तो आपने निकाला 20 लाक माइनस इंटरस्ट तो कुछ है नहीं और अगर मैं इसको माइनस करूँ तो EBT भी क्या आएगा 20 लाक तो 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 solid वाले का अगर निकालू मैं यहाँ पर तो 20 लाक divided by 1 आ गया इसका ठीक है दूसरे का दूसरे में इंटरस्ट है solid के बाद sound sound का EBIT क्या है sir EBIT है 10 लाक माइनस इंटरस्ट क्या है sir 6 लाक तो EBT बचा कितना 4 लाक है न तो इसका निकाले अगर DFL है FL मैंने कर दिया DFL DFL क्या है का 10 लाक divided by चार लाक इंटू हंड्रेड और इंटू हंड्रेड कहां से आ गया कितने आ गयी है 0.25 2.5 2.5 2.5 सभी का आ गया और ये चैप्टर मैं कहूंगा जो अभी स्टार्ट हुआ है ये ज्यादा से ज्यादा कनेक्ट किसे लीवरेज यहां तक किसी को डाउट है तो पूछिए चैट में अभी ये करेंगे या पहले ये करेंगे चलो इसमें किसी को डाउट सर, EBIT कैसे आया EBIT कहरा रखा है कि assets के उपर निकालना है 10% तो ये था हमारा fixed assets total assets ये था इसके उपर एक में 20% था तो 20% निकाल दिया हो और एक fixed assets हमारा ये था तोटल एसेट उसके उपर 10% कह रखा है कुशन में तो 10,00,00 चलिए ये कुशन होमवग में देते हैं या मैं करा हूँ आ चलो मैं करा दूँ आं इसे होमवग नहीं देते हैं कि यह कोश्चन अभी करके देखते हैं कि कोश्चन बड़े जल्दी नंबर आगे बढ़ रहा है ऐसा क्यों अभी तो आठ पे थे तो पार बारत तेरा पर गैसे को पंद्रह कि चलिये मैं लास में दिखा दूआ लास स्लाइट सारा अभी दिखा देंगे कहता है फॉलविंग इन्फॉर्मिशन अवेलेबल PQR लिमेटेड कहता है सर एकुटी शियर कैपिटल फेस वेल्यू कितने का है तीन बीस का डिवेंचर दे रखा है ब्यालिस लाख पचास हजार फिक्स कॉस दे रखा है आपको चालिस हजार चार लाख 8000 OL दे रखा है ओपरेटिंग लिवरेज देट इस 1.4 कमबाइन लिवरेज 2.8 सेल्स गीवन है आपको और टेक्स रेट गीवन है क्या पूछ लिया भाई फाइंड आउट दा फाइनिंसिंग लिवरेज और EPS फर्म फाइनिंसिंग लिवरेज अब सबसे पहले डी ओल का फार्मूला पता है क्या होता है औरे नहीं नहीं डी सी एल अब देखो यह चैप्टर जो बच्चे इसी चैप्टर से एंड्रोल हुए है उन बच्चों को श कि इंटू में गया होता है अब आपको दो चीज़तों दे रखा है तो हम तो एक निकाल सकते है क्या दे रखा है DCL दे दिया 2.Dol दे रखा है कितने 1.Operating Leverage का मतलब होता है DOL 1.4 इंटू में DCL DFL तो अब कैसे निकलेगा बताओ माइनस कर देंगे तो ये multiply करेगा तो 1.4 DFL आ जाएगा तो अगर हम देखें DFL 1.4 आ गया तो अगर DFL निकालने तो इससे डिवाइड कर देंगे 2.8 divided by 1. is equal to DFL क्या आ गया DFL इसको उठाके इधर लेके चलते हैं क्या आ गया DFL 1.4 अब बताओ तो सही 2 2 ही आएगा ना 2 आ गया चलो ठीक है सिधार 1.55 में 2 आ जाएगा ठीक है पहला कोजिशन कर लिया दूसरा बोलना EPS निकालो तो EPS निकालने के लिए हमें चाहिए profit और number of share profit सवाल में कहीं नहीं दे रखा तो income statement बनाना पड़ेगा sales minus variable minus fixed cost ऐसे जो करते आये थे क्योंकि यहां पर हमें क्या पता है sales पता है और sales के साथ साथ हमें क्या पता है fixed cost पता है ठीक है लेकिन sir variable cost नहीं पता तो हम किसी एक में formula रख के EBIT जरूर निकाल सकते हैं क्योंकि आपका एक formula पता है DOL का क्या होता है EBIT divided by contribution यही होता है साहब इसमें contribution है नहीं यह रखा है अच्छा उल्टा लिख दिया contribution divided by इसमें contribution है नहीं सवाल में तो मैंने बोला था जब contribution ना मिले तो काम चला लेना है किस से sales दे रखा है सवाल में और DOL भी दे रखा है तो EBIT निकल जाएगा राम से अब EBIT निकल गया तो interest minus करके EPS भी निकल जाएगा सारी चीजे तो यहां पर देखा जाए तो क्या हो सकता है सर DOL कितना है सर 1.4 contribution कितना नहीं पता स्वारी सेल है ना contribution तो यहां पर मैं slash करकर लिख देता हूं sales कितने हमारे 60 लाक divided by EBIT तो अब यहां पर निकाल देता हूं तो क्या जाएगा हमारे EBIT कि शाट लाक divided by 1.4 14 पॉइंट में आ जाएगे गये कि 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 यह कि अब इसमें से क्या करेंगे इंटरस माइनस अब यहां पर यह वाला सवाल यहीं खतम होगे है इसको बॉक्स में बंद कर देते हैं यहां पर आ जाएगे इवी आइटी कि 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 माइनस इंटरस्ट इंटरस्ट कि इंटरस्ट किस पर निकलेगा क्या रा इंटरस्ट बताओ कि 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 चलो आज अमशन है 51,000 पांच लाग दस अजार माइनस 377 अब इसमें से माइनस क्या करोगे टेक्स टेक्स कितने परसेंट है 30% 1,1,3,2,7,1,4 माइनस करके बताओ क्या आगया माइनस करके है बताना हां 26 लाग 43 है 43 बस डबल जिरो रखते है ट्रिपल जिरो कर देते हैं तो ट्रिपल जिरो कर दिया ना एक खटा दिया नहीं हाँ ठीक है आगे देखो अब क्या करेंगे एपीएस निकालना है तो एपीएस क्या हो जाएगा अगर 32 लाग को आप 10 से डिवाइड करोगे तो 26 करो 2 मारेट पॉइंटिवकिर क के इसकता oom 5 2 मा आपना इसमें हमने कुछ अजम्चन लिया है क्या अजया विए क्या है कोंट्रिविशन में फ्रूंक यहां पर fix cost का भी इस्तमाल किया जा सकता था लेकिन उसके थुरूर नहीं किया हमने fix cost का इस्तमाल कब होता जब हम करते मैं इसको simple तरीके से कर रहा हूं ठीक है fix cost का भी किया जा सकता था formula चेंज करके फिर है बस्क्रें के बुक में match नहीं हो राग कोई दिक्कत नहीं है contribution नहीं निकाला हम sales इस फिक्स कोस्ट वन पॉइंट वन टू है तो हमारे यह एट पॉइंट टू फाइट करके यह आना है कुश्चन नमबर कौन सा है कुश्चन नमबर कौन सा है मेरे बुक में तो कुश्चन नहीं है 16 है 16 है कोई दिक्कत नहीं है बच्चे कह रहे है उससे आया हम नहींने देखो क्या करा है यहां पर सेजस इकल टू कॉन्ट्रिबुशन बुक वाले बच्चे कह रहे है बुक में क्या कर रखा है मैं फार्मूला वही कह रहा था दूसरा फिक्स को तो आपका डी ओल क्या होता है सद्वाइड वाइड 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 नीचे इबिट होता है तो यह ओका ना यह फार्मूला अप्लाई कर दिया उन्होंने जिसमें से डी उएल निकाल लिया डी उएल पहले से 1.4 था कॉन्ट्रिबुशन नहीं पता कॉन्ट्रिबुशन नहीं पता माइनस एफसी ले लिया एफसी क्या है हमारा चार लाख अब इसको सॉल्व करके उन्होंने कॉन्ट्रि निकाल लिया क्या आगया तो कॉन्ट्रि बता दो डिरेक्ट 14.28 अब 14.28 कॉन्ट्रि आगया इसमें से फिक्स कॉस माइनस कर देंगे क्या आगया EBIT कितने आगय 10.020.000 यही है न 10.20 ठीक है अब इसमें से इंट्रेस माइनस करो इंट्रेस क्या था 5.10 कितने बच्चे 5.10 माइनस कर दोगे तो 5.10 आपका EBIT आगया इसमें से ट्रेक्स माइनस करो ट्रेक्स कितने थे 30% यह आगया 3.5 इसको डिवाइड कर दो नंबर अफ शेर से देट इस 3.40 था 1.05 तो यहां पर assumption क्या मैंने पिछले आले में कहा मेरे में 5 क्यों आ रहा है 357 divided by 3.40 है 3.20 तो नहीं है देखो जिरो फाइव आ रहा है 1.05 देख लो डिवाइड यही कर रहा है ना आधा error होगा वह तो मैंने पिछले वाले में जम्शन आप दोनों तरीके से कर लो कोई दिक्कत निया ठीक है चलिए एक बहुत छोटा सा question यह भी homework में देते हैं यह यह homework में है अब क्या सीखने वाले हैं फाइनेशल ब्रेक इवन पॉइंट ठीक है क्या सीखेंगे हम देखो डिफ्रेंट लीवरेज डिफ्रेंट लीवरेज पता है ओप्रेटिंग लीवरेज कंभाइं लीवरेज फाइनिंसिंग लीवरेज है ना लाइकली लेवल ओफ इविए टी एपिएस वन जिरो पॉइंट थी और फानी चलो मैं करा दूँगा यह मेरी तरफ से रहेगा बाकि आप होमवर्क में ट्राइ करना क्योंकि यह वाला पॉइंट ना थोड़ा सा लगा आ गया अलग कुछ नहीं है मैं करा दूँगा अश्कु है क्योंकि डिग्री ओफ अपरेटिंग लिवरेज और इंडिफरेंट पॉइंट बताया है प्लैंट बी में बताओ और फाइनेंशल ब्रेक इवन पॉइंट बताओ सजेस्ट तब विच प्लैन इज फानेंशल रिस्क तो इसे भी मैं ही करा दूँगा चलो ठीक है मैं करा सबसे पहले बताओ ब्रेक इवन पॉइंट क्या होता है देखर हो तीसी आ जाए मतलब मेरा नुकसान ना हो और फाइनेंशल का मतलब इंट्रस्ट होता है तो फाइनेंशल ब्रेक इवन पॉइंट क्या होगा जहां पे इंट्रस्ट इस इकल टू इबी आईट्या जाए मतलब फाइनेंशल ब्रेक इवन का तो मतलब है नो प्रॉफिट नो लॉस और जब फाइनेंशल आ गया तो ब्याज मतलब हम ब्याज पेमिंट करने के बाद भी हम जीरो पे खड़े हों कम से कम माइनस में आ जाए ठीक है ना जैसे मान लो आपका इबी आईटी है पांच लाग और आपका इंट्रस्ट कितना है पांच लाग तो आपका प्रॉफिट कितना गया जीरो तो यह फाइनेंशल ब्रेक इवन पॉइंट है तो इसका मतलब कह सकते हैं जहां पे इबी आईटी और इंट्रस्ट बराबर होगा उसे क्या बोलेंगे फाइनेंशल ब्रेक इवन पॉइंट तो फाइनेंशल ब्रेक इवन पॉइंट हमेशा क्या होगा सर इंट्रस्ट होगा यानि फाइनेंशल ब्रेक इवन पॉइंट इस इकल टू इंट्रस्ट खतम कहानी और प्लस में प पूरा डिटेल में फाइनिशल ब्रीक इवन पॉइंट को पूरा एकदम डिटेल में देख लेंगे क्या है अगली क्लास में हम ठीक है ना चलिए सर यह अभी हो गया यह होमग में दिया है ना ठीक होमग में यह तो इसका इतने ही कुश्चन लगा और कहा गया इसका बाकी नई पुरानी बुक में कुछ कुश्चन फरक पड़ गया यह अभी हो गया यह होमग में यह पिछली क्लास में दिया था आज दिया है करें बच्चे नेट्वर्क चलेगे नेट्वर्क कहा गया मेरे में तो आ रहा है कि 7.1 करा दो बिल्कुल वह भी मिलेगा उसका न मैं रिकॉर्ड करके दूँ आपको अल्दो मैंने रिकॉर्ड कर दिया है जिसको आंसर देखना है उसको देख सकता है मैं डाल दूँगा उसको उसमें कुछ समझाना यह 7.1 मैंने रिकॉर्ड कर दिया था क्योंकि अभी दो दिन की न छुट्टी है मैं आपकी छुट्टी तो दूँगा नि फ्राइडे मैं लाइब क्लास ना लेके रिकॉर्ड इट तो जो कॉस्टन बच गए न वो मैं सारा रिकॉर्ड कर दूगा जो हॉमबख में दिया आपको वीडियो वीडियो फ्राइडे तक मिल जाएगा रिकॉर्ड करके मंडे आपका टेस्ट रहेगा किसका टेस्ट रहेगा शर लीवरेज और आपका एक कॉस्ट अफ कैपिटल दो चप्टर कर टेस्ट रहेगा मंडे किस टाइम पे टाइमिंग रहेगा आपका इवनिंग 6 o'clock ठीक है इवनिंग 6 o'clock बाकि जो भी कॉस्ट रहेगा है मैं कौन-कौन सा कॉस्ट का वीडियो आपको प्रवाइड कर दूँगा यह मैंने बना लिया और डिटी मैं अप्लोड कर दूँगा 7.1 आपका डाउट था जिसका जो रह जाए ना मिसिंग बता दे ना सर यह वाला नहीं बोला आपने तो मैं ध्यान रहेगा एक 7.4 का भी करा दूँगा मैं वीडियो प्रवाइड हाला कि होमवक में दे दिया है फिर भी मैं इसका वीडियो रिकॉर्ड कर लूँगा 7.6 का भी मिल जाएगा आपको तीन कोश्चन हो गये 7.7 तो होई गया 7.12 यानि 4 कोश्चन वीडियो 145 कोश्चन और एक ये 6 कोश्चन ये मैं क्लास में करा लाइव में कराना चाहता हूँ मैं इसको वैसे मैं दे दूँआँ तो 6 से 7 कोश्चन मुझे कराने टोटल मिलकुल वीडियो कंटेंट में मिल जाएगा यहां से आज की क्लास एक तरीके से अभी डाव ले रहे हैं अभी रेगुलर क्लास नहीं ले रहे हैं अब रखेंगे रेगुलर क्लास फिर से कोई चुट्टी पढ़ जाए ना हां हेंड्रेस का भी लेते हैं कर लो नोट इसको बताइए या पीडियाफ दे दूँ पीडियाफ कली मिलेगी फिर आज तो मिलेगी नहीं और होमवर्क जो कोश्चन दिया उसको ट्राइ करना है अभी हेंड्रेस का लेते हैं डाउट तो एक किसन कर लेते हैं पैंड़िंग था हमारा के कुश्चन ठीक है यह कुश्चन को हम फटा-फट से कर लेते हैं कुछ नमबर वन है आपका करेक्ट और क्या दे रखा नहीं दे रखा यह देख लेते हैं और हां कुछ लॉग डाउन लगा हुआ है तो इसलिए मैं यह रिकॉर्डिंग क्लास डाल रहा हूं बाकी मैंने क्लास में भी कुछ नहीं कराना था जो कि जैसे मैंने अगला था नेक्ट क्लास में करा वाँ बट डेली के अंदर पता यह लॉगड़ाउन क्या इशू नहीं है लेकिन मैं फिर जुखाली टाइम था मैं रिकॉर्ड करके फिर डाल रहा हूं सिंपल सी बात है चलि new factory expected earning EBIT यानि question में EBIT दे दिया और that is है आपका EBIT दो लाग और the company has object maximized the earning per share यानि चाहती है company के हमारा जो EPS आए वो सबसे ज़्यादा ज़्यादा आए और उसके लिए फिर plan बताएगी it consider possibility issue equity share plus rising debt अब कहाता है कि भी या इसके पास option है कि वो equity share plus debt कर ले ठीक है न it considering that possibility of issue equity share plus remaining debt of 2,00,00 यानि पहली बात कहता है आपको जुरत कितने की है 12,00,00 और remaining debt of 2,00,00 का मतलब हो गया पहला plan में 2,00,00 रुपए का debt हो गया तो sir equity कितने हो गया sir 10,00,00 हो गया यह plan one हो गया या फिर 6,00,00 वाला कर लो तो दूसरा plan क्या हो गया sir कि आपका 6,00,00 का तो debt हो गया है न और चलिए आपका एक कोशन यह pending रह गया था वो भी देख लेते हैं इसके अंदर eps ebit वाला था तो आपको न एक balance sheet गीवन है सिंपल सी बात है जहां पर equity गीवन है दस रुपए का retain earning गीवन है debt गीवन है current library assets का कोई रोल होता है नहीं इतना the company total assets turnover ratio three time company का total assets turnover ratio three time है fixed operating cost आपका दे रखा है यानि operating cost जो है वह एक पचास है इस variable operating cost 50 परसेंट एनि फिक्स कॉस है वेरियबल कॉस दे रखा है 50 परसेंट आगे दे रखा है income tax rate 50 परसेंट यू आर कंप्यूट आप तो एक तो डिफरेंट टाइप आप अफ लीवरेज निकालना है operating leverage financing leverage और combined leverage डिफरेंट टाइप की लेवरेज इस निकालने आपको ठीक है यहां पर तो चलिए सबसे पहले हम लीवरेज निकाल लेते हैं फर्स पार्ट को complete करते हैं फिर आएगे सेकिंड पार्ट पर और इसके लिए ज्यादा बड़ी जगह भी नहीं चाहिए हमें बेसिकल चलिए इसके लिए लीवरेज चैटर मैंने बोला बच्चों को पढ़ लेंगे तो बहुत अच्छे से हो जाएगा इसलिए मैंने पहले नहीं करा है क्योंकि बहुत बच्चों से स्टार्ट किया तो लीवरेज के लिए मैं सीधा डारेक्टली कर रहा हूं सबसे पहले आपक एसे टर्नोवर है टर्नोवर यानि सेल्स आपका यहां से निकल जाएगा इसे टर्नोवर रिश्यो का फॉर्मला क्या होते हैं कि सेल्स कि सेल्स कि एक सिकिंट कि सेल्स चलिए एक और कुशन है आपके सामने हाला कि इस टाइप का कुशन करा हुआ है लेकिन आप ने अगर कर लिया है तो बहुत अच्छी बात है प्रैक्टिस में अगर नहीं हुआ है इसका अंसर आपका तो मैं आपके लिए कर देता हूं ठीक है अगर चलिए एक लिए नहीं है तो थोड़ा बड़ा कर दें आपके आजाते हैं सर तीन प्लैन दे रखा है तो अड़ेटी हम तीन कॉलम तो ड्रो कर लें फिर कुशन पढ़ लेंगे और और यह इस टाइप का कुशन हमने किया है न आप देखोंगे न तो इस टाइप का हमने कुशन किया हुआ है कि A B C तीन प्लैन है A B और C चलिए अब कुशन पढ़ लेते हैं ठीक से करना है समझ के कुशन सारे प्रैक्टिस करो अभी आपके वास इनफ टाइम है तो मैं कहूंगा सारे कुशन प्रैक्टिस करो बेटर है कहता है M Limited is considering a major expectation of its production facilitate want to raise 50 lakh और इसको 50 lakh की जुरत है for the purpose of this following alternative available कहता है alternative 1 में आपको 50 lakh का सिर्फ और सिर्फ equity capital लगाना है 2 के अंदर तीनों में divide हो गए थोड़े थोड़े से और C के अंदर भी question number 4 में किसी का doubt test कल reply मिल जाएगा whatsapp पे अबको कल अभी काफी सारे हो गए है काफी सारे pending है चलिए four का बताईए doubt done किसका वो मैं आज डलवा दो आज डलवा दूँ आपको फर्स्ट मैंने करा दिया था वैसे त्यूंकि उन दिनों रिकार्ड कर लिया था पाइव हो गया 6 में किसी बच्चे का डाउट है 6 में देखिए आपके सामने कुश्चन है हाला कि बहुत पहले दिया था अगर डाउट थोड़ा भी हो तो बोल देना मैं पूरा कर दूँगा क्योंकि आज हम ना पूरा चैप्टर कंप्लीट करने वाले हैं ये आज न्यू चैप्टर नहीं होगा आज जो इस क् bod में आर फिन यू नाना की मैं इसुनित का लाश्ट चैप्टर मासी तडाउट इस कॉश्चन में मान आउटे आपका इस वाले कॉश्चन में सर यह कौन सा चप्टर है नियू एंड्रोल है कर्सिस ये ना अभी EBIT EPS चल रहा है तो जितने बच्चे नियू एंड्रोल है उनको सबसे पहले लीवरेज देखना चाहिए और फिर उसके बाद EBIT और cost of capital सीक्वेंस में चलेंगे वो ठीक है ना मैं एक वीडियो भी क्योंकि डेली बेसिस पर बच्चे एंड्रोल होते हैं फिर वो confused होते हैं तो मैं एक ना वीडियो भी बना दूँगा कि आपको यह यह चप्टर देख लेना चाहिए मान सीका येस नहीं देखें जिसका पुरानी वीडियो आप देख सकते हो और उसके अकॉर्डिंग ली बाकि मैं लाइव में भी करा रहा हूं वो भी करा रहा हूं जो पुरानी वीडियो में डालूंगा ना वो टैनियर की रिकॉर्डिंग मतलब टैनियर के सारे questions उसमें हो जाएंगे तो आपके practice के लिए मैंने कहा कि बच्चे कई बार tenure करते हैं प्रेशान हो जाते हैं तो पहले से recording कर रहा हूं ठेक है चलिए एक बच्चे का मानसी का यह question doubt है तो मैं समझा देता हूं इस question को फिर doubt clear हो जाएगा देखिए question में क्या कहता है एक x limited company है जिसके 3 different plan है और 100 करोड रुपे की जरूरत है इसे ठीक है ना और सबसे पहले कहता है 100 करोड रुपे यहां पे कुछ ना कुछ हमें बनाया हुआ है plan के according कहता है sales for first three year estimated 100 125 तो मैं एक plan का करूँगा बी और सी आपने करना है ठीक है तो year one year two year three मैं एक का कर देता हूं कौन सा कर रहा हूं मैं a plan का कर रहा हूं तो बी और सी वैसे हो जाना है चलिए कहता है 10% profit before interest and tax year one का sales अगर 100 करोड है तो EBIT निकाला जा सकता है EBIT 10% बोल दिया उस नहीं तो 10% 100 करोड का 10 लेक्स अरे यह थोड़ा इदर आ गया इसको इधर shift करते हैं यह हो जाएगा 10 लेक्स वैसा ही लिख देते हैं 10 लेक्स दूसरा 125 है तो 12.5 लेक्स तीसरा 15 है 150 है तो 15 लेक्स यह तो हो गया profit plan A कर रहे हैं तीनो साल के लिए तो sir debenture सबसे पहले minus कर दो इसमें से interest तो interest किस पे निकालोगे 50 लाग पे आपका 8% तो 50 लाग पे 8% होता है 4 लाग तो मैं सीधा-सीधा 4 लाग यह तो fix रहेगा तो यह क्या आगया ebt 6 लाग और 12.4 एट पॉइंट 5 लाग 11 लाग माइनस tax कर दे और tax question में 30% है 1.8 लाग और इसका निकाल दो 2.55 5.95 लाग 4.2 लाग और 3.33 लाग 7.7 लाग ठीक है यह निकाल लिया हमने कहता है compute earning per share share all alternative 3 plan में EPS निकालेंगे number of shares तो sir question में बोल रख है 50 लाग 100 तो इसका मतलब 50 अजार से इसको भी डिवाइड करो इसको भी पचास अजार से डिवाइड करो और इसको भी पचास अजार से डिवाइड करो चलिए 8.4 EPS 11.9 EPS 15.4 EPS तो मानसी आपका ये doubt था मैंने plan number 1 कर दिया है plan B और plan C आपको वैसे ही करना है यहाँ पे number of shares है उसको 100 से डिवाइड करके पता करना और यहाँ पे भी यहाँ पे interest 66 पे निकलेगा और यहाँ पे interest 75 पे निकलेगा क्लियर चलिए आगे बढ़ते हैं यह भी हो गया इंडिफरेंस पॉइंट कर लिया था हमने यह तो पूरा कोशन नहीं इस कोशन को homework में दिया था किसी बच्चे का डाउट दो हजार नौ में पूछा गया कोशन है सर एक नमबर दिया दीपा उस पे कॉल में गया कर लिया है वो चेक कर लेगा ठीक है यहां पर तीन प्लान है वन टू एं थ्री तो तीन प्लान बना लेते हैं दो प्लान और बाई रिजल्ट भी आ गया है रेगुलर वाले बच्चों का सेकिंड समिस्टर का और देट शीट भी आपका आ चुका है और मैंने एक वीडियो भी डाला है आप सभी के कमेंट में सिर्फ आपके पास 100 डेज हैं टोटल एक्जाम तक के और आप डेली 2 से धाई घंटे अभी भी पढ़ो न तो आपका कोई प्रॉब्लम ही नहीं होगा काफी बच्चों का कहना है सर कॉर्परेट अकाउंट का पेपर में बैक आ गया है अब क्या करना है देखो पेपर तो डेट शीट मैंने आप कमेंट में चेक करिएगा आपका जो चैट होता है उसमें अल्रेडी मैंने पीडियो शेयर कर दिया डेट शीट का आपके पेपर अठारा उन्निस दिसंबर से हैं पेपर हर किसी का अलग अलग है चलिए कोश्चन पढ़ लेते हैं चलिए अब एमसी प्लैनिंग एक्स्पेंशन प्रोग्राम वीवल रिक्वाइड 30 करोड हमें 30 करोड रुपे की जुरत है फंडिट थुरू अब 3 फॉलविंग यानि 30 करोड रुपे में 3 पॉइंट है कहता है भाईया एक तो मैं पूरा एक्विटी करूँगा दूसरे में लोन करूँगा तीसरे में प्रफरेंश शेर करूँगा दा पर्जेंट पेड़ अप कैपिटल 60 करोड यानि पहले से हमारे पास एक्विटी शेर कैपिटल है 60 करोड का और एक शेर की वेल्यू 100 है यानि अभी अमने एक्स्पेंशन नहीं किया तो हमारा एक्विटी ट्विटी करोड है पुराने वाले बात कर रहे हैं आफ्टर एक्सपेंशन अडॉप्शन जब हम 30 करोड रुपए और इंतजाम कर लेंगे हमारा प्रॉफिट बढ़ जाएगा और वो कितना हो जाएगा 15 करोड रुपए जैसे हम न्यू एक्सपेंशन करेंगे एक्सपेंशन की बात की बात करेंगे तो जो एक्सपेंशन करोड को न मैं लेक में लिख लेता हूँ 500,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00 45,00,000 तीस्रे में यह एंण है नहीं सर यह 400,00,000 आ गया 105,00,000 आ गया यह 500,00,000 रह गया i part is T-B T minus कर दो फटा-फट से क्या x और कितने % है? 30%, तो 45,00,000 और यह कितने आ जाएंगे? एक सो पाँच का 31.5 लेक 45 लेक यह आगया EAT यह आगया यह आगया 73.5 लेक और यह आगया 105 लाख अब क्या माइनिस करना है अगर preference dividend है तो कर दो preference dividend ध्यान से देखो तो तीसरे plan में है यहाँ पे नहीं है यहाँ पे नहीं है तीसरे plan में 12% किस पे 300 लाख पे तो preference share dividend कितने लाख पे 300 लाख पे 12% तो that is 36 लेक सर यह profit आगया जो की सारा का सारा किसके हिस्से में जाएगा पता है सारा का सारा जाएगा सर 105 यह जाएगा equity share holder के खाते में तो number of shares देखो plan 1 का number of shares पहले से कितना था हमारा 6 लाख और 6 लाख number of shares अब हमने 30 करोड का इंतजाम किया है तो 30 करोड 300 लाख divided by तो 3 लाख और तो total कितने हो गए 9 लाख समझ रहे हैं total कितने हो गए 9 लाख दूसरे के अंदर पुराना ही रहेगा क्योंकि नए share तो है नहीं यानि 6 लाख और तीसरे में भी 6 लाख 11.666 EPS 73.5 12.25 ज़्यादा आगया यह 11.5 तो बैस यह वाला प्लान हो गया also determine indifference point option 1 और 2 को लेके indifference point बताईए तो sir option 1 और 2 को लेके indifference point भी बता देता है indifference point का क्या formula सीखा था EBIT 1 माइनस में T अगर divided by N is equal to EBIT 1 minus interest और फिर करेंगे 1 minus T divided by N तो sir EBIT तो हमें पता ही नहीं indifference point में क्या आपको EBIT पता होता है नहीं यही तो निकालना होता है तो छोड़ देते हैं N पता है हमें sir N कितना है पहले option में 9,00,00,00 और sir EBIT 1 minus T T कितना है 0.3 सर यहाँ पर भी आ जाएगा EBIT minus interest interest कितना था सर याद करो दूसरे plan के अंदर interest 45 लाक रुपए है 45 लाक अब minus करके फिर कर देंगे 1 minus 0.3 अब यहाँ पर shares that is आपका 6 लाक अब इस 0 से 0 को cut दिया जाए अब बच गया हमारा क्या 0.7 EBIT divided by 9 और भी cut सकता है यह अब इसको solve कर लेते हैं 0.7 EBIT minus में 0.7 से 45 को into करो 0.7 into 45 31.5 लेक्स में है यह divided by 6 cross multiply 4.2 EBIT multiply करो 6.3 EBIT minus 31.5 31.5 into में 9 283.5 अब इससे इधर लेके आजाओ तो 6.3 minus 4.2 तो 2.1 EBIT मैंने minus कर दिया है 283.5 अब EBIT निकल जाएगा divided by 2.1 यह आगया 135 लाक 135 लाक हमारा indifference point का EBIT रहेगा तो यह सवाल भी हमने कर लिया बच्चों का 13.5 13.5 बिलकुल 135 लाक आ रहा है 13.5 कह रहे हो 135 लाक यह तो बच्चे कह रहे है 13.50 लाक होगा अच्छा 13.5 लिखा होगा तो 135 लाक का मतलब होता है 13 करोड 50 लाक वह ही यहाँ पर लिखा हुआ है हमने लेक्स में लिया ओ करोड में दोनों सेम है चिंता करने कोई दिक्कत नहीं है ठीक है चलिए सर किसी का डाउट बचा क्या इस सवाल में एक बच्चे का डाउट था हो गया सौल किसी का बच्चा डाउट बताईए बच्चा किसी का डाउट नहीं आगे बढ़ जाए सर डेप्ट में दो दिया है 15 लेक EVIT दो दिया है ठीक है ऊपर चला गया नो डाउट सर अब इस कोईशन में बताईए डाउट इस कोईशन को मैंने हाला की दिया था मुझे याद है कि मैं करा दूँगा तो चलिए मैं ही करा देता हूँ ठीक है मैं ही करा देता हूँ बहुत जोड जोड के कुश्चन करना पड़ता है चलिए देखते हैं कुश्चन कहता है पी क्यू आर लिमेटेड इन्स्टॉर्ड अ कैपिसिटी अब कैपिसिटी का मतलब क्या होता है कि हमारा काम करने का कितना कैपिसिटी जैसे जहां मैं पढ़ा रहा हूँ यहां पे ऑफलाइन बच्चे बैठने की अगर पचास की स्ट्रेंथ है तो इसको बोलेगे फिफ्टी की कैपिसिटी है लेकिन जितने की कैपिसिटी है जरूरी नहीं के उतने बच्चे बैठें उससे कम भी हो सकता है पर नॉर्मल लाइफ में हम तो ज़्यादा कर लेते हैं लेकिन नॉर्मल बिजनस की केस में ज़्यादा बहुत रही है रुकता है लेकिन हमने कितने का माल बनाया है सिर्फ एक लाख यूनिट तो सारी के सारी calculation हमें एक लाग यूनिट पे करना पड़ेगा ना कि हमें एक लाग पचास अजार यानि एक लाग पचास अजार कुछ है ही नहीं कोई relevant नहीं है इस question के लिए कहता है भाईया एक यूनिट हम एक रुपे में बेचेंगे जिस पे पचास पैसे का खर्चा आएगा fix cost आजाएगा 38 और fund required हमें एक लाग रुपे का है एक लाग रुपे हमें जुर्रत है तो सबसे पहले questions के अंदर तीन plan है plan A बोलता है भाईया जो भी पैसा requirement होगा यहाँ पे हम 60% equity में input डालेंगे 40 debt में यहाँ पे 40 equity 60 debt यहाँ पे 35 पैस डिस्टिब्यूट कर दिया मजे की बात क्या है share जो issue होगा वो होगा किस पे सर premium पे और यह 2012 में डेली उनिवर्सेटी में 15 नंबर का सवाल पूछा भी गया ऐसा तो यहाँ पे premium पे चलिए कोई बात नहीं कहता है degree of operating leverage, financing leverage, combined leverage यानि leverage से related point पूछ लिया है तो यह leverage जिस बच्चे को आता है समझ में आ गया होगा indifference point plan A और B यानि इन दोनों के बीच में indifference point निकालके दिखा दो बस कई बार सिर्फ बोल दे ना indifference point निकालिए और यह ना बताए के plan 1 में निकालना ए बी में तब पता है क्या करना पड़ेगा आपको A और B में निकालना पड़ेगा यानि जितने maximum आपका possibility बन सकता है उतने indifference point निकालने पड़ेगा अगर question कहता है सिर्फ indifference point निकाल दो तब एक तो A और B बन जाएगा A और C बन जाएगा और C और B बन जाएगा C और A बन जाएगा इस situation में यहां तक समझ में आ रहा है पूरा का पूरा और last कहता है financial break even point यह तो आज सिर्फ देखते हैं अब देख लें हमारे पास तीन plan है तीनो plan को solve कर लेंगे बहुत आसानी से कि कुछ हमें पीछले पेज पर भी जाना पड़ेगा कि देखते हैं सर क्या क्या है भाई यहां पर है option one option two और option three ठीक है अब यहां पर ध्यान से देखें सबसे पहले हमें लिखना पड़ेगा evit तो sir evit पीछे पेज पर निकाल लेते हैं देखो आपको sales दे रखा है sir एक लाख unit और एक बेचोगे एक रुपए में मतलब sales हो गया आपका एक लाख का variable cost कहता है पचास पैसे का होगा एक लाख unit 0.5 यानि पचास हजार रुपए का आपका contribution निकल के आ जाता है यहां और contribution क्या है चलो मैं यहीं पर नहीं निकाल लूँ यहीं निकाल देते हैं पीछे क्या निकालेंगे directly क्योंकि operating leverage भी पूछा है तो काम ही आ जागा यहीं निकल जाएगा सबसे पहले लिख लेता हूं मैं sales sir एक लाख into मैं one that is one lakh minus में variable cost कर देंगे जो है एक लाख unit पर पचास पैसे that is 50,000 चलिए इसको minus करेंगे तो क्या आएगा contribution इसको minus करेंगे तो क्या आएगा contribution कितने आगे पचास अजार पचास अजार अब इसमें से क्या minus करना है fix cost sir fix cost सवाल में खुदी कह रहा है 38 अब 38 fix cost है तो इसका मतलब इसके बाद जो हमारे पास आएगा वो आएगा EBIT EBIT आएगा कितने का अब यहां से हमारा leverages निकाला जा सकता है एक interest और ले लेंगे अब क्या minus करोगे sir इंट्रस्ट माइनस करोगे sir plan number one में तो स्रिफ और स्रिफ एक्विटी और डेट दोनों है साथ परसंट इक्विटी है और 40 परसंट डेट है और फंड की requirement कितनी कह रहा था यह question में एक लाख रुपए का चलिए next page पर आ जाते हैं इसको तो मिटाई देते हैं option one sir अगर मैं बात करूं तो मेरे total equity share capital में पैसे रहेंगे 60,000 और debt में पैसे यानि loan debenture जो भी कहरो debt में रहेंगे 40,000 लेकिन sir equity की बात करो तो equity जो है उस equity में आपका premium भी 25% है तो आपको number of equity निकालना पड़ेगा तो that is number of equity कैसे निकालोगे number of equity share क्योंकि EPS निकालने के लिए जोरत है तो that is आपका total value यानि 60,000 और इसको divide करेंगे 125 से आपको share capital में याद होगा number other than cash वाले topic में करा था कोई चीज आप premium पे issue करते थे तो वहां पे आपने क्या देखा था अगर एक लाक दस अजार की machinery है और 10% premium पे होता था तो 110 से divide कर देते थे तो 125 से तो number क्या आगया कितने चार सो असे यानि number of shares जो आएगा इस case में वह 480 रहेगा सबसे बड़ा catch यही है हर question में number of shares accurate निकालना कुछ बच्चे कहेंगे सो रुपे का है 25% premium है तो अलग से 25% हों का ऐसा नहीं 60% पैसा यहां से आ जाएगा यानि अगर 480 रुपे आप shares issue करोगे और एक shareholder से कितने ले लोगे अब एक चीज मैंने mistake कर दिया 125 ले लिया shares का price नहीं पता यहां पे मैं 12.5 ले लेता हूं ठीक है 100 का भी ठीक था और यह 4800 कर देते हैं थोड़ा अच्छा लगेगा number 4800 इसलिए मैंने shares का face value पिछले वार जो किया था भी उसके अंदर कितने ले लिये थे सर हमने उसके अंदर ले लिये थे 100 रुपे लेकिन generally shares का face value जो होता है 10 होता है हाला कि questions में कहा है और एक question में क्या रखा था फिर तो पहले सही थे क्या रखा था भाई फिर तो कोई दिक्कत नहीं है 108 ठीक है सर 480 इसका मतलब सर 480 share issue करेंगा और एक share holder से हम 125 रुपे लेंगे तब जाके हमें साथ हजार रुपे मिल पाएगा आप कर सकते हो क्रॉस चेक भी डेट कितने परसेंट है सर डेट 15 परसेंट है तो इसका मतलब आपका 15 परसेंट है तो plan जो one है उसके अंदर जो interest होगा इस 40,000 पर 15 परसेंट होगा डेट इस आपका कितने होंगे छे हजार plan टू की बात करते है यानि option नंबर टू की बात कर लो सर option नंबर टू में कहता है ratio 40 और 60 हो जाएगा उल्टा हो जाएगा equity share capital हो जाएगा 40 का और आपका 15 परसेंट हो जाएगा 60 का लेकिन मुद्दे की बात नंबर निकालना है तो चालिस हजार divided by कितना करोगे 125 तो कितने आ जाएगे हाँ 320 ठीक है यानि दूसरे वाले का डिबेंचर निकाले तो पंदरा को 6 से इंटू करोगे तो कितना आ जाएगा 9000 कितने आ जाएगे 9000 तो यहां आ गया लो जी लो नो हजार तीसरे आप्शन की बात कर लेते हैं आप्शन नंबर थ्री सर रेश्यो क्या दे रख़ा है रेश्यो कहता है 35 पचास और पंदरा इसका मतलब सर एक्विटी शियर कैपिटल 35,000 15 परसेंट डिबेंचर आपका 15,000 और आपका प्रफरेंच शियर कैपिटल होगा 35,000 कुछ यह है 35 पचास और पंदरा है यह पचास है पचास और यह पंदरा प्रफरेंच शियर कितने परसेंट वाला है सर प्रफरेंच शियर है हमारा 10 परसेंट 100 रुपे का ही है कोई बात ने तो सर अब नंबर निकालना है तो डिवाइड़ बाई 125 तो 280 आ गया है ना और सर इंपरस कितना है गा पचास चजार पर 15% साड़े साथ हजार इस पे साड़े साथ हजार यहां तक आपको clear है जो मैने इंपरस निकाला है अब माइनस कर देंगे देट इस 6,000 माइनस करेंगे तीन हजार और माइनस कर दोगे तो आ जाएगा 4500 यह हो गया अरणिंग before tax माइनस tax को कर दीजिए जो की सवाल में है हमारे tax दे रखा है tax नहीं दिया कहा है मुझे क्यूंने दिखरा कहां है अच्छा अज्यूम कर लिया आपको exam में tax ना दे आप नहीं करोगे तब भी ठीक है बाकी assume भी कर सकते हो वहाँ पर अगर आपसे leverage तरह पूछा जाए तो leverage में tax का काम ही नहीं है leverage यहाँ से उपर तक के ही calculation में होता है क्योंकि operating leverage का formula पास फाइनेंसिंग का EBIT, EBT वह भी है, कमबाइन का भी हमारे पास है, EPS निकालने का फंडा या Financial Breakeven Point निकालने का फंडा है, या Indifference Point निकालने का ये प्राब्लम है, तीसरा पॉइंट क्या बोल रहा है, Financial Break-Even Point उसके लिए भी देख लेंगे, 30% टेक्स अगर माने लेते हो तो 1800 और 30% 3900 और 30% 4500 का आपकी मर्जी आप मानिये या ना मानिये 3150 2100 और यह आजाएगा 4200 यह हो गया EAT अब माइनस क्या करिये PD सर यहाँ यहाँ PD है नहीं PD स्रिफ इसमें था 15000 वो भी 10% यह नहीं 1500 रुपे तो 1500 का होगा तो तो आपका आजाएगा यहाँ 1500 अब इक्विटी शेयर की बात कर लेते हैं तो 4200 इक्विटी शेयर होल्डर को 2100 यहाँ पे और 3150 माइनस में 1500 हाला कि कोश्चन में EPS की कोई डिमांड है नहीं आपको अगर EPS पूछ लिया जाता इस सवाल में तो आप क्या करतें सर इस सभी को नंबर अफ शेयर से डिवाइड कर देते हो हर किसी का नंबर इसनिव द्य difference निकाल लिया 480 P ow आप ऐ सीदह क्या करेंगे उपरेटिंग निकाल लेते हैं थोड़ा साइस मैंने रीडिस कर दिया है चलिए इस डीlerin दी एफ एल हर दो निकल जाएंगे तो multiply कर लेंगे, मैं plan A का निकाल रहा हूँ, आप plan B का निकाल लिए पचास हजार divided by 12,000, 4.16 सबका सेम क्या बात कर लिए हूँ, अच्छा यहां तक तो सबका सेम रहेगा अब DFL बदल जाएगा तो 12,000 divided by 6,000, दो और 12,000 divided by 3,000, 4. अब 12,000 divided by 4,500, 2.66 सब, DFL ना, आप multiply कर दिया करें into में 4.16 यह आगा 11.093 यह 16.64 यह 8.32 अब इसमें conclusion पूछा जाए, कौन सा बढ़िया है, तो भाई, बढ़िया तो अभी तक यह लग रहा है, क्योंकि यहां पे operating leverage में तो नहीं कह सकते है, कौन सा बेस्ट है, financing में सबसे कम यहां, जिसका सबसे कम, वो सबसे बेस्ट माना जाता है, तो यह बेस्ट है, ठीक है, of plan C, 5.9 given है, क्या लिख दिया है, मैंने दो बार, बच्चे कह रहे हैं, सर, 5.9 given है, 9, मैंने गलत निकाल दिया, कितने से कितने divide करने हैं, 12,000 को, 4500, इंटरस्ट किया तो है, मैंने, PDP कर दिया, क्या, dividend, preference dividend, एक मिनट, एक मिनट, 50,000, divided by 12,000, नहीं, यही आएगा, 11,000, सर, टेक्स में calculate, सर, टेक्स, टेक्स सही calculate, नहीं है, क्या, 4500, बच्चे कह रहे हैं, अलग आ रहा है, अच्छा, PD, 1-T, आप समझ ये बात को, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, मैं समझ गया, ठीक है, मैं समझ गया, समझ गया, मैं इसका, PD न थोड़ी देर के लिए, hold कर देता हूं, ये वाला चलो, आपके लिए, ये वाला थोड़ी देर के लिए, hold, जैसे मैं इस वाले पॉइंट पर आँँगा, दुबारा आ जाऊँगा, यहां पर, क्योंकि 1 divided by T क्यों होता है, ये हमें देखना जरूरी है, ठीक है, अब कहता है, पहले, इंडिफरेंस पॉइंट निकाल के बताओ, A और B के बीच में, चलो, ठीक है, A और B के बीच में, इंडिफरेंस पॉइंट बता देते हैं, हां, DFL दो बार लिख दिया, DCL होगा, ने, चलो, पहले हम ये निकाल देते हैं, क्या निकाल देते हैं, इंडिफरेंस पॉइंट, A और B में, तो फॉर्मूला अगें वही होगा, अब यहां पर देखोगे, तो पहले प्लैन में भी इंटरस्ट है, तो यहां पर I माइनस होगा, और 1 माइनस T माइनस होगा, डिवाइड बाइन, पहला, सर इवी आईटी तो पता नहीं, इवी आईटी तो पता नहीं है, इंटरस्ट पता है, पहले केस का, पहले केस का इंटरस्ट है, हमारा 6,000 और इसका 9,000, 6,000, और शेयर आये था, हमारा कितना, पहले केस में, 480, अब आपको पता चल रहा होगा, इसका इंपोर्टेंस, अब इवी आईटी, माइनस 9,000, और 1 माइनस T, 0.3 है, अब इवी आईटी, दूसरे केस में, जो आया था, वो आया था, कितना सर्थ, 320, चलिए, solve करते हैं, अगर इसे हम काटे, तो 16 से कट जाएगा, जीरो से जीरो कट गया, 3 और 2, ठीक है, अब आसान हो गया थोड़ा, अब 0.7 EVIT, मैनस में, 42 सो, मैंने मल्टिप्लाई कर दिया, डिरेक्ट, डिवाइड बाइ 3, अब 0.7 EVIT, मैनस में, 3 सट सो, मल्टिप्लाई कर दिया, डिवाइड बाइ 2, अब क्रॉस मल्टिप्लाई करो, 1.4 EVIT, मैनस में, 8400, 3 से मल्टिप्लाई करो, 2.1 EVIT, मैनस में, 6300, इंटू में 3, 1 8 9 00, ठीक है, अब इसको भी मल्टिप्लाई कर दिया, EVIT, EVIT अलग कर लो, तो अगर 2.1 1.4, तो 0.7 EVIT, और ये हो जाएगा, 18,984, तस पान सो, हैंस, EVIT आएगा, तस पंदरा हजाद, EBIT कितने आ गए, 15,000, ठीक है, बच्चों ने निकाल भी दिया था, ये तो हो गया, सवाल नमबर 2 का जवाब, पहले का भी हो गया, सवाल नमबर 2 का भी जवाब हो गया, अब इन डिफरेंस पॉइंट, फाइनेशल ब्रेक इवन की बात करेंगे, थर्ड पॉइंट है, फाइनेशल ब्रेक इवन पॉइंट, सबसे पहले हम समझते हैं, सर फाइनेशल ब्रेक इवन पॉइंट क्या होता है, Financial break-even point क्या होता है Break-even point Sir break-even point क्या होता है समझिएगा Sir break-even point वो है जहां पे हमारा कोई loss ना हो और जहां पे हमारा कोई profit भी ना हो और financial का मतलब होता है आप किसी को interest payment कर दो आप किसी को dividend payment कर दो और dividend भी कौन सा Sir preference share वाला आप किसी को interest payment कर दो आप किसी को preference इसको financial बोलते है तो Sir financial break-even point का मतलब क्या हुआ देखें मान लेते हैं assume हमारा sales ज्यान देना दो को point करूँ हुआ मैं सेल्स मान लेते हैं सो रुपए वैरियेबल कॉस सेवेंटी तो Sir contribution क्या आएगा 30 FC क्या आएगा fix cost मान लेते हैं 10 तो ये क्या आगया हमारा 20 अगर मैं सरिफ break-even point बोलूँ तो break-even point क्या होता है Sir आपको पहले बताया था जहां पे हमारा fix cost is equal to is equal to क्या हो जाए जहां पे fix cost contribution के बराबर हो जाता है उसे break-even point बोलते हैं तो Sir financial break-even point क्या होगा financial break-even point वो होगा जहां पे आपका interest और preference dividend का पैसा recover होने के बाद आपका कुछ न बचे यानि पहले मैं interest को पकड़ लेता हूँ अगर interest की बात करें तो जहां पे interest अगर मैं minus कर दूँ जैसे ये कितना है बीस है अगर मैं interest minus कर दूँ बीस रुपए तो मेरा profit कितना बचा जीरो तो ये financial break-even point हो गया हमारा financial break-even point क्या हो गया सर जहां पे EBIT is equal to क्या हो जाता है interest इसका मतलब financial break-even point का मतलब है interest ठीक है सर्फ interest का पैसा ले लो वही क्या माना जाएगा financial break-even point माना जाएगा समझ में आ रही ये बात क्या है इस वाले point से अब मान लेते हैं एक और example आपके लिए मान लो 100 रुपे का ये है दूसरा example ले लेते है और 40 रुपे का ये है 60 रुपे है 10 रुपे और 50 रुपे है और interest मान लेते हैं 20 रुपे ही है तो बचे कितने 30 अब इसमें क्या होगा ये E BT माइनस क्या करोगे टेक्स यहाँ पर टेक्स तो कुछ नहीं आ रहा है यहाँ पर अगर मान लेते हैं 50 परसेंट है तो 15 तो अब जो आएगा वो क्या आएगा EAT that is 15 अब माइनस क्या करोगे PD PD मान लो 10 रुपे है अब परफरेंस डिविडेंट कितना है आपका 10 रुपे लेकिन यह 10 रुपे पता है कब गया है टेक्स को माइनस करने के बाद का पेमेंट है तो आपका खर्चा यह नहीं है 10 रुपे आपका टोटल यह तो net खर्चा दे रहे हो परफरेंस डिविडेंट को दे दिया 10 रुपे ले लो एक्चुल ग्रॉस खर्चा कितना हो रहा है आपका तो इसका मतलब ग्रॉस खर्चा अगर पूछे तो यह 10 रुपे 50% टेक्स को माइनस करने के बाद है यानि equal to 50% है यह नंबर यानि जो 10 रुपे मैंने आपको पेमिंट किया वो टेक्स पेमिंट करने के बाद ही किया तो यानि 50% टेक्स था तो equal to 50% है तो इसका मतलब सर इसको कैसे करना पड़ेगा 100% चाहिए divided by 50 यानि यह आपका 20 रुपे माना जाएगा डिविडेंट का खर्चा डिवाइड वाइड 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 यानि अगर मैं financial break-even point पूछता हूँ आपसे, तो simple सी बात है, financial break-even point का मतलब होगा, प्लस कर दो सर, इसमें preference share का dividend, लेकिन interest तो आपको सीधा सीधा मिल जाता है, before tax होता है, तो सीधा लिख लेतो, लेकिन preference share dividend कैसे निकाला जाएगा, preference share dividend निकाला जाएगा आपका, dividend divided by one minus में T, कि आपका after tax है, आपको before tax dividend कैलकुलेट करना है, that is आपका ये dividend कौन सा है, सर, before tax, समझ में आरी ये बात आपको, तो इसलिए ये formula drive हो गया, before tax का, तो क्या ये खर्चा भी मेरा एक तरीके से, finance का ये खर्चा है, क्योंकि financial break even point निकाल रहे है, तो ये खर्चा भी किसका माना जाएगा, finance का ये खर्चा, अगर कोई मुझसे financial break even point पूँचेगा, तो मैं interest बता दूँगा, और क्या बता दूँगा, preference share dividend बता दूँगा, दोनों को add करके बता दूँगा, लेकिन interest सीधा ले लूँगा, और dividend को हमें before tax बना के, इस formula के point से हमें बताना होगा, समझ में आया है यहां तक, clear है, तो इसी तरीके से हमारे सवाल के, तीसरे part में पूछा गया है, financial break even point suggest, कौन सा plan more financial risky है, तो जिसका financial break even, यानि ज़्यादा होगा, option number one का क्या है, option number two ही चीज़ तो लेना है, option number one में क्या है, interest एक यह रहा, और PD देख लो, option number one में तो PD है ही नहीं, तो option number one का, financial break even point is equal to, क्या आ गया, अब बताओ, option number two का, financial break even point, क्योंकि दूसरे में भी नहीं है, तो कितने हाई जाएंगे, और option number three का, अब यहाँ पे interest भी है, और PD भी है, तो interest की बात करें, तो interest तो 75 hundred है सर, और PD अब हमें निकाल लेना पड़ेगा, कैसे निकालेंगे, PD था हमारा पंद्रा सो, कितने थे भाई, पंद्रा सो, और अब divide करना पड़ेगा, one minus में 0.3, तो 0.7, यह 2142 आ गया, प्लस पिछात्तर सो, यह आ गया 9642, 9,642, ठीक है, क्या गया यह, प्लैन सी इस रिस्की, यहाँ प्लैन सी रिस्की है, क्योंकि यहाँ पे ज्यादा है हमारा, सर यह, लेंदी कोर्शन कुछ नहीं होता, पंद्रा नंबर का भी तो है, यहाँ तक क्लियर है, अब इसका अंसर क्यों डिफर आ रहा था, क्योंकि हमें financial leverage निकालने के लिए, अब क्या follow करना पड़ेगा यहाँ पे, जब आपका PD आ जाए, तो आपका financial leverage होगा this, और divided by, आपका जो यहाँ पे निकलेगा वो, लेकिन, इसके बीच में, इसका मतलब आपका financial leverage निकालोगे न, financial leverage में आपको पहले चीए 12,000, और आपका financial risk कितना है, 96,000, तो यह आगया EBIT, और यह बन गया, मान लेते हैं, financial risk, interest dividend, और यह आएगा EBIT, क्योंकि बीफोर टेक्स कर दिया न, उसको तो हमने, तो अगर हम माइनस करें, 12,000, माइनस में 96,000, तो तो अगर हम माइनस, अब इसको डिवाइड कर दो, 12,000, डिवाइड बाए, यह 5.089, ठीक है, अब DCL निकाल दो, 4.16, यह 21. आगया, तो सर इस question में न leverage का एक point और discussion हो गया जो कि leverage वाले chapter में आया ही नहीं था कौन से वाला preference share dividend वाला इस वाले question में आ गया है तो ये unit जो है कहीं न कहीं आपको आगे पीछे से link हो जाएगा तो ये question था हमारा बच्चे पूछें सर ये question पेपर में important है वाई एक बार आ चुका है तो पेपर में important question आते हैं आप भी जानते हो तो 2012 में पूछा जा चुका है ये question तो important तो है ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं किसी का doubt है तो आप पूछ लीजिए मैं यहाँ पर hold कर रहा हूं चाहे financial break-even point में doubt हो चाहे आपका degree of operating leverage finance combined या indifference point में तो मैं explain कर दूँगा नहीं तो आगे question में हम बढ़ जाएंगे dfl में मांसी का कहना है dfl कौन से plan one two three plan one two का तो basic सा है plan three के अंदर preference year को और add कर लिया हमने यानि क्या कहता है financial का मतलब क्या होता है interest या finance interest और preference dividend दोनों मिला के खर्चा आपका माना जाता है तो interest तो साफ साफ और वो भी before tax वाला तो interest तो साफ साफ आपको given था 7500 लेकिन dividend after tax आपको 1500 पता था before tax हमने बना लिया जो बन गया यह इन दोनों को जोड दिया sorry before tax बनाया तो क्या बना हमारा यह solve करके यहां पर आ गया था लिखा नहीं मैंने इंट्रस्ट और प्रिफरेंस डिविडेंट को एड कर दीजिए तो financial break even point बन जाता है और इंट्रस और प्रिफरेंस यह प्रिफरेंस यह डिविडेंट का निकालने का यह फॉर्मूला है जिससे हम before tax कर लेते इन दोनों को जोड दिया जाएगा बहुत सिंपल सा पॉइंट है नेट इशू था ओके चलिए यह भी कर लिया हमने यह वीडियो अप्लोड कर दिया है यह भी कर दिया ने शाहिए बताईए यह गोशन हो गया था क्या 17 लास्ट कोशन है यह हां वह आगे पीछे होगा और भी इसके लावा देखना इसके लावा और भी कोश्चन है देखो दिखाना बुक इसके लावा और यह भी हो गया यह भी हो गया एक ट्विंटी रह जाए रह रहा है ना यह ब्रॉप यह ब्रॉप यह ब्रॉप यह हो जाएका अधिड़ 17.6 अप्लोड नहीं हुआ है यह अप्लोड हो गया है मैं दुबारा इसको अरेंज करके कल करवा दूआ हाँ 7.11 देखना क्या कोशन है पहले मैं इसको पूछ लूँ अब इस कोशन को एक बर समझा देते हैं पहले लास्ट कोशन है और एक कोशन और होगा आपके बुक में मेरे पास पुराने बुक है तो मेरे पास नहीं है चलिए क्या कहता है फॉलोविंग बैलेंस शीट एमेल एक्यूपमेंट का है बैलेंस शीट से क्या मतलब है सर हमें एक्विटी उठाना है बैलेंस शीट से हमें डेट लेना है बैलेंस शीट से ही काम तो यूज करते हैं बैलेंशीट से ताफ अधा फिक्स एसेट टर्ण ओवर रेशो तो यह ना आपका रेशो का पार्ट है क्या फार्मूला होता है बताओ सर होता है sales divided by fixed assets ठीक है अगर total asset turnover ratio होता sales divided by total assets हो जाता है the fixed operating cost of the firm fixed operating cost यानि fixed cost दे दिया and the variable cost 40% तो जितना sale निकलेगा उसको 40% हो जाएगा tax rate 30% यह तो पता ही है EPS निकालने के लिए काम आता है सबसे last में minus करते हैं कहता है different leverage of the firm तो मैं आपको एक पूरा table बना देता हूँ तो सबसे पहले यहाँ पर formula यूज करते हैं 4 है आपका यह यह कितने हैं 4 is equal to sales नहीं पता लेकिन सर F.A. तो पता है fixed assets कितने हैं तो सर sales निकाल लिया कितने आगे sales 6,00,00,00 minus variable cost कर दो कितने percent है तो 2,40 तो कितने बच गए that is contribution minus FC कर दो question में कितने दे रखे हैं कितने बच गए minus कर दो यह बन गया EBIT minus कर दो आप interest तो interest कैसे निकालोगे 10% 80,000 पे 8,000 बहुत कम है interest नहीं तो असी अजार का 10% तो आटी अजार होगा ना चलो minus करोगे तो क्या आ जाएगा 252 यह आ गया EBT अब तो सब कुछ हो गया leverage सारा निकल जाएगा इससे अब आगे की बात करें likely level of EBIT EBIT बताइए अगर EPS हमारा 1 हो EPS क्या हो हमारा 1 और EPS क्या हो 3 हो चलो इसको तभी बता देंगा पहले financial break even point बता दो तो financial break even point क्या होता है आपका only क्या interest तो financial break even point स्रिफ interest होता है that is interest कितने है खतम ठीक है अब बात आगया EPS निकालो एक रुपए पर EBIT कितना होगा अगर आपका EPS एक रुपए है तो EBIT कितना होगा बहुत सिंपल इसको भी कर लेते हैं अब देखो मैं EPS का formula बता हूँ क्या होता है EBIT उसमें से minus interest करते हो फिर आप उसमें से क्या minus करते हो 1 minus T और उसको divide कर देते हो N से number of यही तो होता EPS आपको EPS पता 1 रुपए EBIT सवाल में पता था आपको कितने होगा EBIT 260 question number 1 ऐसा ही था interest पता है आपको 8000 1 minus T T कितने परसेंट था 30% 40 T कितना दे रख रहा 30% 1 minus 0.3 number of shares बताइए कितने होगे अगर 60,000 है तो divided by 10 तो 6,000 तो divided by 6,000 solve करते हैं इसको यह आगया 176,400 अरे एक मिनट EBIT पूछा गया था मैंने गलती से ने EBIT अपना ले लिया EBIT तो पूछा गया है माराज तो EBIT के जगह तो क्या रखना है क्योंकि formula में कुछ missing है नहीं है तो क्या निकाले गया चलिए 0.7 EBIT minus 5,600 divided by 6,000 is equal to 1 अब cross multiply कर दे minus 5,600 इदर आके plus हो जाएगा तो 11,600 is equal to 0.7 EBIT अब divide कर दो इसको किस से divide कर दो 11,600 divided by 0.7 तो यह आ गया 16,521 समझ में आ रहा है ठीक है अब इसके बाद उसने बोला कि अच्छा यह निकाल लो तो 3 के हिसाफ से बता दो तो 3 के हिसाफ से भी हो जाएगा बस एक जहां मैं उन्हें पुट किया वहां पे 3 हो जाएगा समझे बाद तो इस तरीके से हमारा पूरा का पूरा sir EBIT calculate करना है हाँ बिल्कुल लिख लिया हो जाएगा यह तो अगर देखा जाए तो हमने सारे सवाल लगबग लगबग कर लिया है इसके अब यह वाला सवाल ना डला हुआ है मैं वीडियो को cut करके अच्छे सा रेंज करके डलवा दूँगा तो इसलिए मैं नहीं करवा रहा है और कोई बच्चा कह रहा था sir 11 question ना इसमें upload ही नहीं है मैंने भी देखा एक question सरफ आधा डला हुआ है मेरे पास था नहीं यह क्या question एक पर देखना 11 question कौन सा है 11 question क्या है यह पता नहीं कौन सा है 12 मैं पढ़ देता हूं question है और यह भी हो जाएगा operating leverage बोला हुआ है और financial leverage और सारी detail है हो जाएगा आप करिए गट रहा है इसको बहुत simple है मैंने देख लिया इसको तो मुझे बताने के ज़्यादा जूरत है नहीं तो इस chapter को करते हैं पूरी तरीके से खतम next class के अंदर हम जो chapter करेंगे that is हमारा chapter होगा value of firm third unit का बिलकुल last chapter होगा वो उसके बाद हमारा third unit पूरी तरीके से क्या हो जाएगा complete फिर हम जाएंगे fourth unit बड़ा चोटा सा है मान के चलो आप बहुत चोटा सा dividend वाला है तो उसके भी सारे question कर लेंगे fourth unit और फिर हम उठाएंगे first unit का tvm time value of money और उसके बाद capital budgeting अगर कोई बच्चा बोलेगा सर पहले capital budgeting करा दो तो वह करा देंगे कोई दिक्कत नहीं है अभी मैं गुर्गुर्ण आज आपको call भी किया गया था आपने पिकी नहीं किया call आज कॉल किया था मैसेज भी किया बट उस टाइम पर फोन ही किया था आपके डाउट के लिए कि बिल्कुल कर देंगे इसका देख लेंगे जैसा भी रहेगा पहले हलके फूल के चप्टर सारे निप्टा लेते हैं ठीक है टेस्ट आपको अगली क्लास के अंदर कल मिल जाएगा टेस्ट और दूसरा टेस्ट और दूसरा टेस्ट सेकिंड टेस्ट आपका होगा सर जैसे हमारा तीन चप्टर खतम हो गया है इसका मतलब लीवरेज कॉस्ट आफ कैपिटल और एक इबी आईटी यह तीनों चप्टर का टेस्ट होने वाला है और यह टेस्ट लेंगे हम वेडनेस दे देखो डेट शीट आ चुका है आपका डेट शीट देखा जाए तो दिसंबर में एक्जाम है और मेरे खाल 26 दिसंबर को है रेगुलर वालों का और जैन में दे रखा है आपका ओनर्स वालों का तो टाइम है अभी तो मैं यह नहीं चाहता के पहले सारा स्लेवर्स फिर बार टेस्ट साथ के साथ हम टेस्ट लेते जाएंगे ठीक है ना फोर्थ यूनिट स्टार्ट कर देंगे मंडे तक लगबग ल चल रहा है मालों 13, 13, 7, 20 तक हम एक यूनिट और कंप्लीट कर चुके होंगे 20 तक यानि इस महिने में हमारे दो यूनिट पूरे पूरे कंप्लीट हो जाएंगे उसके बाद एक यूनिट नंबर 5 है मैं दुबारा रिवीजन में भी करा दूँआ और वो अल्रेडी हमने कर भी रखा है पूरा सिस्टेमेटिक वो भी हो गया बस सबसे बड़ा यूनिट जो है जिसके लिए हम एक महिने का टाइम लेंगे जो कि मैं पूरा उक्टूबर उसको लेना चाहता हूं आपका है कैपिटल बजटिंग जिसको आराम से करेंगे ऑक्टूबर के मन्त में ठीक ह नौवंबर पंदरा तक यानि एक्जाम से दस पंदर दिन पहले हम सारी चीजे खतम कर लेंगा दस पंदर नहीं एक महिने पहले सारा सारा स्लेबस खतम हो जाएगा इसका आप वो देखते हैं कौन सा करवाना है उसी के हिसाब से जो बोलेंगा सभी बच्चे वो करा देंगा ठीक है फीक है बागी सारे पॉइंट्स हो गया है सर बुक वेल्यू में 11.37 है सर टेस्ट के कुश्चन में बुक वेल्यू में 11 अभी टेस्ट में कल देखके दिया बता दूंगा सारा तो आज तो किसी बच्चे का डाउट रहेगा नहीं क्योंकि सारे कुश्चन हो गया है आपके ओल्मोस्ट